Hello everyone, this is Vaibhav Snehi और आज हम थर्ड November के The Hindu newspaper का analysis करेंगे। इस पर्टिकुलर analysis में हम देखेंगे कि कैसे प्रीलिम्स और मेंस के लिए हम इस न्यूज़ को यूज़ कर सकते हैं एंड कौन-कौन से कंपोनेंट से किस टाइप के क्वेश्चंस भी फॉर्म होंगे। तो स्टार्ट करते हैं पहले न्यूज़ से। Canada's absurd charges will have dire effects, said India. तो एक्चुअली हो ये रहा है कि बहुत टाइम से ये न्यूज़ चल रही है जहाँ पे कनाडा ये क्लेम कर रहा है कि इंडिया ने या फिर जो इंडियन गवर्नमेंट है उन्होंने अपनी एजेंसीज के थ्रू कनेडियन सॉइल पर, कनेडियन सॉइल मतलब कनाडा की जो लैंड है उस पर एक कनाडा के सिटीज़न की डेथ करवाई है। सो कनाडा ये क्लेम कर रहा है कि कनाडा की सॉइल पर कनाडा का एक सिटीज़न था और इंडियन एजेंसीज ने उसको मरवाया है। ये पे-, ये बेसिकली एक क्लेम है जो कि कनेडियन अथॉरिटीज़ कर रही हैं एंड इंडिया ने इसको डिनाई करा है कि हमने ऐसा कुछ नहीं करा। वो जो इंडिविजुअल है, कनाडा ये क्लेम कर रहा है कि वो जो इंडिविजुअल था वो, अ, खालिस्तान के मूवमेंट से एसोसिएट था, इसलिए इंडियन एजेंसीज ने उसको मरवा दिया बेसिकली। बट इंडिया बोल रहा है कि हमने ऐसा कुछ नहीं करा, ये एक फॉल्स क्लेम है और बहुत ही ज़्यादा डिप्लोमेटिक रिलेशंस दोनों कंट्रीज़ के बीच में ख़राब हो चुके हैं at least to some extent. अब ये न्यूज़ थोड़ी सी पुरानी है, इनफैक्ट एक दो साल से ये न्यूज़ चल रही है, बट इस पर्टिकुलर न्यूज़ में ना बहुत इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स हैं, तो इसलिए ये न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो अभी जो हुआ है ये एज I said कि दो तीन साल से चल ही रहा है, बट ये पर्टिकुलर न्यूज़ में कुछ ऐसे कीवर्ड्स हैं जो प्रीलिम्स में डायरेक्टली आपसे पूछे जा सकते हैं, तो उनको समझना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो एक बार न्यूज़ को पढ़ते हैं और फिर उन कीवर्ड्स को हम और डिटेल में समझेंगे। तो escalation stems from allegation by Canadian officials linking Indian Union Home Minister to anti Khalistan activities in Canada. Simple, ये वही लाइन है जो मैंने अभी आपको समझाई है। इंडिया ने क्या करा है, कनाडा के, अ, शार्जे d'Affaires को समन किया है। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट कीवर्ड आ जाता है, ठीक है, तो अब इसको समझते हैं, ठीक है। अब ये समझना इंपॉर्टेंट होता है कि जब भी दो कंट्रीज आपस में डिप्लोमेटिक रिलेशंस एस्टैब्लिश करती हैं तो वो डेली बेसिस पर आपस में बात किस तरह से करती हैं। वो इस तरह से करती है कि कनाडा के कुछ ऑफिशियल्स इंडिया में क्या कर रहे हैं, इंडिया में स्टेशनड है, ठीक है। कनाडा के कुछ ऑफिशियल्स इंडिया में स्टेशनड है, इंडिया में वो पोस्टेड है। वो इसलिए है ताकि कनाडा और इंडिया आपस में अगर उनको तुरंत बात करनी हो तो यहाँ पे जो ऑफिशियल्स बैठे हैं उनके थ्रू डायरेक्टली बात हो जाए। और ऐसा उल्टा भी है जहाँ पे कनाडा में कुछ इंडियन ऑफिशियल्स बैठे हैं, सिंपल। तो इन्हीं लोगों को हम ये जिस जगह बैठते हैं इन्हीं इसी लोकेशन को हम एम्बेसी बोल सकते हैं, इसी लोकेशन को हम कॉन्सुलेट बोल सकते हैं। एंड ये जो रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं एक दूसरे के कंट्री के, इन्हीं को हम ambassador, counsellors and chargé d'affaires भी बोलते हैं। तो मतलब ये डिफरेंट टर्म्स हैं जो कि सेम चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं। तो देखते हैं इनमें डिफरेंस क्या है। कनाडा और इंडिया के पर्सपेक्टिव से तीन टर्म्स आपको जानने जरूरी हैं, एम्बेसडर, हाई कमिश्नर और शार्जे d'Affaires। सो इसमें डिफरेंस क्या है? देखो, एम्बेसडर होता है सबसे बड़ा डिप्लोमेट या सबसे बड़ा लीडर जो कि अपनी कंट्री को दूसरी कंट्री में रिप्रेजेंट कर रहा है। तो मान लेते हैं सौ लोग हैं इंडियंस जो कि कनाडा में ऑफिशियली स्टेशन है और वो इंडिया को वहाँ पर रिप्रेजेंट करते हैं। तो इन सौ का जो लीडर है दैट इज़ एम्बेसडर। जो चीफ डिप्लोमेट है वहाँ पर वो एम्बेसडर होते हैं, सिंपल, ठीक है। यही एम्बेसडर अगर किसी कॉमनवेल्थ नेशन के अंदर है तो उसी को हम हाई कमिश्नर बोलते हैं। ये बहुत ही अच्छा डिफरेंस है जो आपको ध्यान रखना है। एक्चुअली कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ क्या होती हैं? ये वो कंट्रीज़ हैं जो कुछ टाइम पहले तक ब्रिटिश एम्पायर के अंदर आती थी। अब तो ब्रिटिश एम्पायर टेक्निकली रहा नहीं, तो क्या हुआ, तो इंडिया ने बोला कि चलो ठीक है ब्रिटिश एम्पायर तो नहीं रहा, लेकिन ये जो बाकी बहुत सारी कंट्रीज़ है ना, क्योंकि ब्रिटिश एम्पायर में बहुत सारी कॉलोनीज थी, एशिया के अंदर, अफ्रीका के अंदर, बहुत सारे जो आइलैंड्स हैं कैरेबियन सी के अंदर, तो इंडिया चाहता है कि ये जो सारी कंट्रीज़ है यहाँ पे और भी बहुत सारे इंडियंस भी रहते हैं, तो क्यों ना इनसे एक ऑफिशियल रिलेशंस बना के रखा जाए। और इसलिए इंडिया ने इंडिपेंडेंस के इंडिपेंडेंस के बाद वॉलंटरीली कॉमनवेल्थ को ज्वाइन कर लिया। अब इंडिया इस कॉमनवेल्थ का पार्ट है, इसका मतलब ये नहीं है कि इंडिया को यूनाइटेड किंगडम कंट्रोल करता है, ऐसा कुछ नहीं है। सारी कंट्रीज इंडिपेंडेंट है, सोवरीन है, बट यही है कि एक थोड़ा सा फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें ये सारी कंट्रीज जो पहले कभी ब्रिटिश एम्पायर की पार्ट रही हुई थी वो आके मिलती है, बातें करती है, कॉमनवेल्थ स्पोर्ट्स में भी पार्टिसिपेट करती है, ये सारी चीज़ें। सो जब जब कोई एक कॉमनवेल्थ का मेंबर कंट्री दूसरे कॉमनवेल्थ की मेंबर कंट्री में अपना ऑफिशियल एक मिशन खोलता है, अपने कुछ ऑफिशियल लोगों को स्टेशन करता है, तो उसको हम हाई कमिश्नरेट बोलते हैं और उसके लीडर को हाई कमिश्नर बोलेंगे। लेकिन कोई नॉन कॉमनवेल्थ कंट्री, मतलब जो बाकी कंट्रीज हो गई, जैसे लेट से फ्रांस या फिर स्पेन, यहाँ पे इंडिया का जो सबसे बड़ा ऑफिस होगा उसको हम एम्बेसी एम्बेसी कहेंगे और उसका जो लीडर है वो हो जाएगा एम्बेसडर। बस यही डिफरेंस है, दोनों सेम है, बट अगर ये कॉमनवेल्थ कंट्री में है तो हम इसको हाई कमिश्नर बोल देंगे, अगर ये नॉन कॉमनवेल्थ कंट्री में है तो हम इन्हें एम्बेसडर बोल देंगे। और शार्जे d'Affaires कौन होते हैं? ये एक स्टेप नीचे होते हैं, मतलब ये थोड़ी सी लोअर रैंक है कंपेयर टू एम्बेसडर या फिर हाई कमिश्नर। उनसे एक स्टेप जो नीचे होते हैं ऑफिसर, उनको हम शार्जे d'Affaires बोलते हैं। तो ये जो डिफरेंस है तीनों में, ये प्रीलिम्स में इजीली पूछा जा सकता है, तो आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये बाकी डिफरेंस मैं आपको बता चुका हूँ। ये हाईएस्ट रैंकिंग होते हैं दोनों ही, एम्बेसडर और हाई कमिश्नर, दोनों सेम ही पोस्ट है, बट ये डिपेंड करता है वो किस कंट्री में है, उसके अकॉर्डिंग नाम बदल जाता है। जो शार्जे d'Affaires है ये अगर कॉमनवेल्थ कंट्री में है तो वो हाई कमिश्नर के नीचे है, या अगर वो नॉन कॉमनवेल्थ कंट्री में है तो वो एम्बेसडर के नीचे होते हैं। बस यही आपको पता होना चाहिए। एक और बहुत ही बेसिक सा डिफरेंस है कि सपोज जब एम्बेसडर किसी दूसरी कंट्री में जाता है अपनी ओरिजिनल कंट्री को रिप्रेजेंट करने, तो मतलब वो अपनी ओरिजिनल कंट्री से निकला और दूसरी कंट्री में चला गया जो उसको होस्ट कर रही है। मतलब एम्बेसडर एक तरह से गेस्ट हो गया ना एक नई कंट्री में, तो गेस्ट को घर में एंट्री कौन देता है? होस्ट। तो जो होस्ट कंट्री है, जो उसका जो हेड ऑफ द स्टेट है, उसका जो लीडर है ना, वो एम्बेसडर को एक्सेप्ट करते हैं। और हाई कमिश्नर क्योंकि एम्बेसडर वाले ही पोस्ट है तो उसको भी हेड ऑफ द स्टेट ही होस्ट कंट्री के एक्सेप्ट करते हैं। लेकिन यहाँ पे शार्जे दफे क्योंकि एक छोटी सी रैंक है कंपेयर टू एम्बेसडर या फिर हाई कमिश्नर, तो उनको फॉरेन मिनिस्टर एक्सेप्ट करते हैं कहाँ पर? होस्ट कंट्री में। तो ये डिफरेंस आपको पता होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट एक डिफरेंस है जो कि प्रीलिम्स में इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अ, उसके अलावा एक और डिफरेंस देख लेते हैं कॉन्सुलेट और एम्बेसी में। सी, अब मैंने आपको बताया था कि एक कंट्री है जो कि ओरिजिनल कंट्री है और एक दूसरी कंट्री है जो कि होस्ट कंट्री है। ओरिजिनल कंट्री चाहती है कि वो होस्ट कंट्री से कॉन्स्टेंटली बातें करते रहे, तो उन्होंने सोचा क्यों ना हम होस्ट कंट्री में एक ऑफिस खोल दें, ठीक है, और यहाँ पे एक एम्बेसडर को बिठा दिया उन्होंने, या फिर अगर वो कॉमनवेल्थ की कंट्री है तो यहाँ पे एक हाई कमिश्नर को बिठा दिया। तो ये जो ऑफिस है ना पूरा, इसको हम बोलेंगे एम्बेसी, ठीक है। लेकिन सपोज जो ओरिजिनल कंट्री है और जो होस्ट कंट्री है, इसके रिलेशंस बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, इतने ज़्यादा अच्छे हैं कि गुजरात से बहुत सारे लोग ओरिजिनल कंट्री में रहते हैं, तमिलनाडु से बहुत सारे लोग ओरिजिनल कंट्री में रहते हैं। तो आपको ये लगेगा कि जब इतने सारे लोग ऑल ओवर इंडिया से इस कंट्री में रहते हैं, या फिर ओरिजिनल कंट्री के बहुत सारे लोग ऑल ओवर इंडिया रहते हैं, तो क्या एक एम्बेसी से काम हो जाएगा? ये क्वेश्चन आपके दिमाग में आया होगा। तो आप सोचोगे नहीं, क्यों ना हम कुछ और छोटे-छोटे ऑफिसेज ऑल ओवर इंडिया खोल दें। ओरिजिनल कंट्री ये सोचेगी कि भाई हमारे जो पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट है, पीपल टू पीपल जो कॉन्टैक्ट है दोनों कंट्रीज में बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो क्यों ना एम्बेसी के अलावा जो कि किसी कंट्री के कैपिटल में होती है, उसके अलावा क्यों ना और भी ऑफिसेज खोल दिए जाएँ। तो जो रीजनल या जो सब्सिडरी ऑफिसेज होते हैं उनको कॉन्सुलेट बोला जाता है। ये एम्बेसी जो होती है ये ब्रॉड डिप्लोमेटिक रिलेशंस में काम करती है, क्योंकि एम्बेसी के अंदर सारे काम आ जाते हैं, चाहे वो पब्लिक रिलेशन हो, चाहे वो बिजनेस हो, चाहे वो ग्लोबल क्लाइमेट चेंज से डील करते हुए कोई ट्रीटी में आपस में बात करनी हो, ठीक है। तो एम्बेसी सारी चीज़ों पे बात करती है। कॉन्सुलेट खोला जाता है सिर्फ इसलिए ताकि पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट जो है उसको थोड़ा सा कैपिटलाइज करा जाए। और पीपल टू पीपल का कॉन्टैक्ट कैसा होता है, लोग बिजनेस करते हैं, लोग एक जगह से दूसरी जगह एजुकेशन के लिए, हेल्थ फैसिलिटी के लिए जाते हैं, तो उन जो लोकलाइज सर्विसेज को मैनेज करने के लिए कॉन्सुलेट को बनाया जाता है। तो ये एम्बेसी का एक सब्सिडरी ऑफिस है किसी भी कंट्री के अंदर, उसको हम कॉन्सुलेट बोल देते हैं, सिंपल। तो ये जो होता है एम्बेसी कैपिटल के अंदर होती है, लेकिन जो कॉन्सुलेट है वो बाकी मेजर सिटीज़ में होती है। कैपिटल में भी हो सकती है, लेकिन वो कैपिटल में होगी तो एम्बेसी का छोटा पार्ट ही है, और अगर वो किसी और सिटी में है तो उसको हम कॉन्सुलेट ही बोलेंगे, एम्बेसी नहीं बोलेंगे।
इसका लीडर कौन होता है कॉन्सुलेट का? कॉन्सल जनरल। लेकिन एम्बेसी का कौन लीडर होता है? एम्बेसडर, जो कि हाईएस्ट रैंकिंग ऑफिसर होता है एक ओरिजिनल कंट्री का किसी होस्ट कंट्री के अंदर। बस इतना ही डिफरेंस जो है आपको ध्यान रखना है, बाकी तो बहुत ही बेसिक चीज़ें हैं। तो ये जितने भी टर्म्स मैंने आपको बताए हैं दे आर वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि इस पर डायरेक्टली क्वेश्चंस बन सकते हैं प्रीलिम्स में, और इसलिए इवन दो ये टर्म्स का जो ये एक्सप्लेनेशन है ये न्यूज़ में नहीं लिखा है, बट मैंने इंक्लूड करा है क्योंकि, क्योंकि ये टर्म्स जब भी न्यूज़ में आते हैं यूपीएससी इन पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछने के उनके चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं। Uh, फिर Canada's handling of pro Khalistan elements within its borders has been long standing issue. See, तो दोनों कंट्रीज में इशू ये चल रहा है कि इंडिया क्लेम कर रहा है कि कनाडा के अंदर बहुत सारे ऐसे, अ, प्रो खालिस्तानी लोग हैं जिनको कनाडा का जो स्टेट गवर्नमेंट है ना वो सपोर्ट कर रहा है। ये हम क्लेम कर रहे हैं, ये इंडिया क्लेम कर रहा है कि, अ, और, और, अ, ये जो एलिमेंट्स हैं ये नॉन स्टेट एक्टर हैं। टेक्निकली देखा जाए तो नॉन स्टेट कौन होता है? एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो कि गवर्नमेंट फंडेड ना हो, सिंपल। तो नॉन स्टेट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इंडिया के अंदर इंस्टेबिलिटी क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है, ये इंडिया बोल रहे हैं। और जो कनाडा की गवर्नमेंट है वो इन लोगों को क्या कर रही है? हार्बर कर रही है। तो इंडिया ये डायरेक्टली नहीं कह रहा कि जो कनाडा की गवर्नमेंट है वो इन लोगों को फंडिंग दे रही है। इंडिया ये कह रहा है कि इन लोगों को वो इनके अगेंस्ट कुछ एक्शन नहीं ले रही, वो इंडिया के साथ कोऑपरेट करके, अ, उन लोगों को, उन लोगों से डील नहीं कर रही जो इंडिया में इंस्टेबिलिटी पैदा करना चाहते हैं। और कनाडा बोल रहा है कि आप तो ऑलरेडी हमारे कंट्री के अंदर आके इन लोगों पे जो कि कनाडा के सिटीजन्स भी हैं आप अटैक भी कर चुके हो। तो दोनों कंट्रीज एक दूसरे के क्लेम्स को डिनाई कर रही है और एक दूसरे पे बहुत सारे एलिगेशन लगा रही है, एंड दैट इज़ वाई जो ओवरऑल रिलेशन है वो थोड़े से, अ, डिटीरियोरेट हो रहे हैं। बस यही यहाँ पे एक डिफरेंस है। और allegations that Canadian authorities placed Indian diplomatic personnel under surveillance and intercepted their communication. ठीक है, अब कनाडा ने क्या करा देखो, जब कनाडा क्या बोल रहा है कि इंडियन अथॉरिटीज कनाडा की ज़मीन पर आके कनाडा के जो सिटीजन्स हैं उन पे अटैक कर रही है, तो ये बहाना लगा के या फिर आप बोल सकते हो ये एक्सक्यूज यूज करके कनाडा ने क्या करा, इंडियन ऑफिशियल जो है उनके, अ, ऑफिसेज में सर्वेलेंस, हिडन कैमराज ये इंस्टॉल कर दिए। ये इंडिया क्लेम कर रहा है कि ऐसा हुआ है हमारे ऑफिशियल्स के साथ, ठीक है। और इंडिया ये बोल रहा है क्योंकि कनाडा ने, अ, हमारे कम्युनिकेशन को इंटरसेप्ट करा है, हमारे ऑफिशियल्स के ऊपर इलीगल सर्वेलेंस कर रहे हैं, और ये ऑफिशियल्स कौन है? ये डिप्लोमेट्स हैं, ये इंपॉर्टेंट रिप्रेजेंटेटिव्स हैं दूसरी कंट्री के। तो ये जब कनाडा कर रहा है इंडियन ऑफिशियल्स पर, तो ये वियना कन्वेंशन का वायलेशन है, ठीक है। तो अब एक और नया टर्म निकल के आ गया, ठीक है। तो तीन चार कीवर्ड हम देख चुके हैं, ये एक और कीवर्ड है जिस पे हमें थोड़ी सी बात करनी है। तो जो वियना कन्वेंशन है डिप्लोमेटिक रिलेशंस का, ये आया था 1961 के अंदर, और ये बताता है कि डिप्लोमेट से कैसे डील करना है। सी, आपने एक टर्म सुना होगा, do not shoot the messenger, मतलब जो मैसेज लेके आने वाला मैसेंजर है ना उसको गोली मत मारो।
क्योंकि हो सकता है मैसेज में लिखा हो, सपोज ए पर्सन ने बी पर्सन को कुछ मैसेज भिजवाया हो और इस मैसेज में बहुत ही खराब बात लिखी है, लेकिन जो सी पर्सन है वो बस इस मैसेज को ले जा रहा है पॉइंट ए से पॉइंट बी तक, तो बी को गुस्सा आया ये मैसेज पढ़ के, तो क्या उसको सी को गोली मारनी चाहिए? नहीं, क्योंकि सी ने थोड़ी मैसेज लिखा है, मैसेज तो ए ने लिखा है। तो सी को तो बहुत ही अच्छी प्रोटेक्शन देनी चाहिए, इररिस्पेक्टिव कि बी को कितना भी गुस्सा हो रहा हो। तो डिप्लोमेट से मैसेंजर्स होते हैं, वो एक लिंक है जो कि दो कंट्रीज के ऑफिशियल कम्युनिकेशन में मदद करते हैं। तो इट इज़ इंपॉर्टेंट कि इन मैसेंजर्स को, इन डिप्लोमेट्स को कोई ना कोई कोई भी प्रॉब्लम ना हो, और चाहे वॉर भी हो जाए, इन डिप्लोमेट्स की प्रोटेक्शन इंश्योर करी जाए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक चीज़ रहती है। तो यूजुअली क्या करा जाता है कि सपोज एक कंट्री ए है और कंट्री बी है, इन दोनों के रिलेशंस खराब हैं, तो कंट्री बी के जो ऑफिशियल्स हैं ना, जो ए में पोस्टेड हैं, उनको जो कंट्री ए है वो जेल में नहीं डालेगी, उनको बोल देगी पीली, उनको बोल देगी कि प्लीज़ आप यहाँ से चले जाओ। ये वो ये वो मैक्सिमम कर सकते हैं, बट वो उनके अगेंस्ट कोई सर्वेलेंस नहीं कर सकते, इलीगल कैमराज इंस्टॉल नहीं कर सकते और ना ही इनको जेल में डाल सकते हैं, क्योंकि डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी मिली हुई है वियना कन्वेंशन के अंदर डिप्लोमेट्स को। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। ये यूनाइटेड नेशंस के थ्रू इस पर्टिकुलर कन्वेंशन को पास किया गया था। इसमें 193 कंट्रीज रेटिफाई कर चुकी हैं जितने यूनाइटेड नेशंस के मेंबर्स हैं, एंड इंडिया ने भी इसको रेटिफाई कर चुका, करा हुआ है 1972 का एक एक्ट है उसके थ्रू। तो ये कुछ चीज़ ना आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि प्रीलिम्स में ऐसे क्वेश्चंस बन जाते हैं और वी नेवर नो कि कब इनको पूछ लिया जाए। इस कन्वेंशन में दो स्पेसिफिक आर्टिकल्स हैं जिन पे आपको ध्यान रखना है। एक्चुअली ये आर्टिकल आपसे डायरेक्टली इनका जो नंबर है ये प्रीलिम्स में नहीं पूछा जाएगा, लेकिन मेंस में अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो आई विल रिकमेंड कि आप इनका उस पर्सपेक्टिव से नाम थोड़ा सा ध्यान रखो मेंस में लिखने के लिए। लेकिन ये जो टेक्स्ट है ना, आर्टिकल का नाम नहीं, लेकिन आर्टिकल के अंदर जो लिखा है वो प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। क्या मेंशन है इसमें? Convention empowers the host country to establish reasonable and appropriate limits on the size of the foreign diplomatic mission. यहाँ पर क्या हुआ है, जो होस्ट कंट्री है, अब मैंने आपको बताया कि कंट्री ए है और कंट्री बी है, इनके रिलेशंस अच्छे नहीं हैं, और कंट्री मान लेते हैं ए के कुछ लोग, ऑफिशियल लोग या जो उनकी एम्बेसी है वो बी के अंदर खुली हुई है, और कंट्री ए के बहुत सारे इंपॉर्टेंट लोग कंट्री बी के अंदर एम्बेसी में रहते हैं, ठीक है। अब कंट्री बी वियना कन्वेंशन के को वायलेट नहीं कर सकती, इसलिए वो इनको यहाँ पे कुछ, अ, प्रिजनर नहीं बना सकती। लेकिन मैंने अभी आपको कहा कि कंट्री बी ये रिक्वेस्ट कर सकती है कंट्री ए की एम्बेसी से कि प्लीज़ आप अपनी जो साइज़ है ना उसको कम करो, आप प्लीज़ यहाँ से छोड़ के चले जाओ क्योंकि हमें आपकी कंट्री पसंद नहीं है। तो यही बोल रखा है, ये वियना कन्वेंशन के अंदर थोड़ा सा लीगल है, अलाउड है कि होस्ट कंट्री बोल सकती है अपनी एनिमी कंट्री की एम्बेसी को कि प्लीज़ आप अपना जो मिशन है ना उसकी साइज़ को लिमिट करो, उसको छोटा करो। बट ये कंट्री तभी करेगी जब रिलेशंस अच्छे ना हो। और आर्टिकल 9 क्या सजेस्ट करता है, अलाउज द रिसीविंग स्टेट, मतलब जो होस्ट स्टेट है जिसके अंदर एम्बेसी बनी हुई है, to declare that the head of the mission of any member of the diplomatic staff non grata और अनवेलकम। मतलब कि जो एम्बेसडर है कंट्री ए का, जो कि कंट्री बी के अंदर बैठा है, कंट्री बी बोल सकती है कि ये जो एम्बेसडर है ना, ये हमें पसंद नहीं है, प्लीज़ आप यहाँ से चले जाओ, अनवेलकम, मतलब आप हमारी कंट्री में वेलकम नहीं हो, ये बोला जा सकता है। लेकिन देखो दोनों केसेस में जो अलाउड है वियना कन्वेंशन के अंदर, बहुत ही पीसफुल काम हो रहा है, कहीं से भी कोई भी वायलेंट, अ, एक्शन लेना अलाउड नहीं है। हाँ, आप पीसफुली उनको बोल सकते हो प्लीज़ आप यहाँ से चले जाओ, हमारी और आपकी कंट्री के रिलेशंस बहुत ख़राब हो चुके हैं, लेकिन उनके अगेंस्ट कोई भी एक्शन नहीं लिया जा सकता, उनका फ्रीडम ऑफ मूवमेंट नहीं रोका जा सकता, उनको प्रिजन में नहीं डाला जा सकता और उनके अगेंस्ट कोई कार्रवाई नहीं करी जा सकती। तो ये आपको ध्यान रखना है कुछ चीज़ें वियना कन्वेंशन के पर्सपेक्टिव से। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, इन सब पे प्रीलिम्स में क्वेश्चंस बन सकते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे इंक्लूड करे हैं एडिशनली। चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ पर। 1 year extension for commission studying, uh, S C tag for all Dalit converts. तो अब इसमें बहुत ही ये छोटी सी न्यूज़ है, उसी को इसको हमें सिविल सर्विसेज के लेंस से ही देखना है। इसमें हुआ ये है कि supreme court, sorry not supreme court, ये बात की जा रही है कि जो, अ, मेंबर्स हैं शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी के जो ऑलरेडी आइडेंटिफाइड हैं, ठीक है, अब उनमें ये देखना है कि, कि बहुत सारे ऐसे शेड्यूल कास्ट के मेंबर्स हैं जो कि बाकी रिलीजन्स में कन्वर्ट हो चुके हैं। तो जब वो दूसरे रिलीजन्स में कन्वर्ट हो जाते हैं तो क्या जो उनको शेड्यूल कास्ट का जो टैग मिला हुआ है एंड उसके कारण जो उनको सोशल वेलफेयर के बेनिफिट मिले हुए हैं, क्या वो जारी रहेंगे या वो ख़त्म हो जाएंगे। और इसी के लिए एक कमेटी बनाई गई थी, वो किसके अंदर है, के जी बालकृष्णन, और ये 3 मेंबर कमेटी है। ये आपको ध्यान रखना है, ये प्रीलिम्स में डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाएगा that, uh, the extension of the S C status to, to the Dalit converts, इस कमेटी का नाम क्या है, तो वो है के जी बालकृष्णन कमेटी, और ये 3 मेंबर कमेटी है। मेंस में भी अगर कोई वल्नरेबल सेक्शन, अ, के ऊपर कोई क्वेश्चन आता है और उसका फोकस शेड्यूल कास्ट है तो वहाँ पर भी आपको इस कमेटी का नेम मेंशन थोड़ा सा करना पड़ सकता है। तो यहाँ पे डिस्कशन यही है कि जो लोग, अ, हिंदूज, सिख्स और बुद्धिस्ट अब नहीं रहे, क्योंकि जो एस सी स्टेटस है ना वो सिर्फ हिंदू एस सीज को नहीं मिलता, वो सिख एस सीज को भी मिलता है और बुद्धिस्ट एस सीज को भी मिलता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो जो अब हिंदुज़म, सिखिज्म या बुद्धिस्ट, बुद्धिज्म से कन्वर्ट होकर दूसरे रिलीजन में चले गए हैं, क्या उनका जो एस सी बेनिफिट उनको मिल रहा था इस, अ, इस पर्टिकुलर, अ, स्टेटस के अकॉर्डिंग, क्या वो अभी भी कंटिन्यू रखना चाहिए नहीं, इसी चीज़ की बात अब ये कमीशन कर रहा है। मतलब कमीशन इस चीज़ पे रिसर्च कर रहा है, फील्ड पे जाके लोगों से बात कर रहा है, बहुत ही सारे एन जी ओज हैं, डिफरेंट स्टेट गवर्नमेंट्स के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उन सबसे बात कर रहे हैं, और इसमें थोड़ा सा टाइम लग रहा है, इसलिए इसको एक साल का एक्सटेंशन मिल गया कि जो अभी कमेटी है थोड़ा सा ना एक्सटेंसिव रिसर्च करना चाहती है, इसलिए अब इसको एक साल और बढ़ा दिया गया है। और ये जो इशू है ना, ये ऑलमोस्ट 20 ईयर से पेंडिंग है कोर्ट्स के अंदर। बस इतनी सी ही न्यूज़ थी, इतना आपको ध्यान रखना है। चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। Team set by M P C M finds no conspiracy theory in B T R deaths. ये भी बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, बहुत ही छोटी सी है। इसमें यह है कि देखा गया है मध्य प्रदेश के अंदर जो बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व है उसमें 10 एलिफेंट्स की 3 दिनों के अंदर डेथ हो गई। अब ये थोड़ा सा अनयूजुअल है, इतने सारे एलिफेंट्स की एकदम से छोटे टाइम स्पेन में डेथ हो जाना, ये कोई नॉर्मल बात नहीं है।
इसमें एक बहुत बड़ी टीम को डिस्पैच करा गया है। इससे कंक्लूजन अभी पूरा नहीं निकला है, बट एटलीस्ट ये पता चला है कि किसी ने चला करके नहीं मारा, मतलब कोई नेचुरल कॉज या एनवायरमेंटल एनॉमली के कारण ही इन एलिफेंट्स की डेथ हुई है। कुछ लोग बोल रहे हैं कि कोडो मिलेट के कंजम्पशन से, अ, इनकी डेथ हुई है। तो मिलेट क्या होता है? मोटा अनाज होता है, जैसे बाजरा वगैरह। तो कोदो मिलेट एक टाइप का मिलेट ही है जिसको खाने से हो सकता है एलिफेंट्स की डेथ हो गई हो। बट अगेन कोडो मिलेट एक, अ, ग्रेन है, अनाज है, मोटा अनाज है, तो क्या इसको खाने से ही एलिफेंट की डेथ हो जाएगी? ऐसा ज़रूरी नहीं है। कुछ लोग बोल रहे हैं कि कोडो मिलेट की जो क्रॉप थी उसके अंदर कुछ ना कुछ फंगल इन्फेक्शन आ गया होगा और उस फंगस वाली ग्रेन को एलिफेंट्स ने खा लिया शायद और उनकी डेथ हो गई। अगेन अभी ये सब स्पेकुलेशन स्टेज पे है, हमें नहीं पता कि डेथ क्यों हो रही है, अभी भी इन्वेस्टिगेशन चल रही है। लेकिन इस न्यूज़ से बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व न्यूज़ में आ गया। अब ये पार्ट हो गया प्लेसेस इन न्यूज़ का, तो आपको इसके बारे में थोड़ा पढ़ना है। ये एक नेशनल पार्क था 1968 के अंदर, इसको टाइगर रिजर्व भी स्टेटस दे दिया गया दो 1993 के अंदर। तो ये दोनों चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और जब भी कोई प्लेस इन न्यूज़ होती है तो उसके आसपास और क्या है वो भी आपको ध्यान से पढ़ना होता है। बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व के नॉर्थ या नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, मतलब ठीक यहीं पे उसके पास में ही एक पनपथा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। अब इंडिया में ना 573 वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है, इन सब का लोकेशन और इन सब का स्टेट याद रखना बहुत ही डिफिकल्ट है। लेकिन वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज को मैच द फॉलोइंग में उनके जो स्टेट्स है ना उनसे मिलाने के क्वेश्चंस प्रीलिम्स में आ चुके हैं। तो क्या आप 573 के 573 याद रखोगे? डिफिकल्ट है याद रखना, लेकिन एटलीस्ट वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आपको याद रखनी है जो मेगर, मेजर जो नेशनल पार्क्स हैं या जो मेजर, अ, अ, प्रोटेक्शन रीजन्स हैं उनके आसपास हैं। तो इसलिए आपको ये थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। पनपथा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि मध्य प्रदेश में है, और ये, अ, जो बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व है विंध्यन और सतपुड़ा रेंज के इस साइड बीच में आता है, थोड़ा ये ईस्टर्न मध्य प्रदेश में आता है। इतना आपको चीज़ों को ध्यान रखना है। एंड यहाँ पे अगर आप बांधवगढ़ जो टाइगर रिजर्व है इसकी वेबसाइट पे जाओगे तो यहाँ पर लिखा है कि डेंसिटी जो है टाइगर पॉपुलेशन की इस पर्टिकुलर वा-, अ, नेशनल पार्क में वो हाईएस्ट है इन द वर्ल्ड। ये इनकी वेबसाइट पे लिखा है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है जो आपको ध्यान रखना है। और ये सरप्राइजिंग नहीं है इतना, क्योंकि मध्य प्रदेश में इंडिया में सबसे ज़्यादा जो टाइगर्स हैं वो मध्य प्रदेश में ही एग्जिस्ट करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ पर। Supreme Court's new guidelines aim to eliminate child marriages in Rajasthan in 6 years. Supreme Court ने गाइडलाइन दी है कि राजस्थान के अंदर जो चाइल्ड मैरिजेस हैं उनको 6 इयर्स के अंदर ख़त्म करना है। सी, एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि चाइल्ड मैरिजेस अभी भी हो रही है तो वो तो इलीगल होनी चाहिए, फिर वो हो कैसे रही है, इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है। एक्चुअली एक एक्ट आया था 2006 में जो कि चाइल्ड मैरिज को, अ, प्रोहिबिशन कर रहा था, लेकिन उस एक्ट में एक लूप होल है। लूप होल क्या है? उस एक्ट में वर्ड जो यूज़ किया है वो है वॉइडेबल।
ना कि वॉइड। मतलब उसमें ये लिखा है कि सपोज किसी, अ, दो बच्चों की चाइल्ड मैरिज हो गई, जब वो 18 इयर्स के हो जाएँगे तब जाके वो कोर्ट में जा सकते हैं और बोल सकते हैं कि प्लीज़ हमारी जो मैरिज है ना उसको कैंसिल कर दो क्योंकि ये चाइल्ड मैरिज थी। मतलब जब तक वो जो बच्चा है वो जाके कोर्ट में नहीं बोलेगा तब तक वो जो चाइल्ड मैरिज है वो वॉइड नहीं होगी। लेकिन चाइल्ड मैरिज वॉइडेबल है। वॉइडेबल मतलब कि उनको वॉइड बनाया जा सकता है, वॉइड मतलब ख़त्म। तो जब जो एक्चुअली मैरिड लोग हैं वो जाके ये अपील नहीं करेंगे कि भाई हमारी शादी को वॉइड डिक्लेयर कर दो, तब तक वो वॉइड नहीं होगी, इसलिए वो वॉइडेबल है, वो वॉइड नहीं है। तो ऐसे कुछ लीगल लूप होल्स हैं जिनका फ़ायदा उठा के चाइल्ड मैरिजेस आज भी हो रही है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि अगले छः महीने, छः साल में इसको ख़त्म करना है, ठीक है। और उन्होंने ये भी बोला है कि जो, अ, लोकल पंचायत्स हैं, स्कूल अथॉरिटीज़ हैं और चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर हैं, उनकी, उनकी नेग्लिजेंस के कारण ये चाइल्ड मैरिजेस इतनी ज़्यादा हो रही है। अब इतनी ही न्यूज़ है सिंपल, लेकिन यहाँ पे लिखा है चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर, ये न्यूज़ में ये नाम मेंशन था, तो इनके बारे में थोड़ा सा स्टैटिक डिटेल्स देख लेते हैं। सी 2019 से एक इनिशिएटिव चल रहा है इंटीग्रेटेड चाइल्ड प्रोटेक्शन सर्विसेज। इसके अंदर चिल्ड्रन को प्रोटेक्ट करा जाता है, ये इसके नाम में ही लिखा है। कैसे प्रोटेक्ट करा जाता है? जो वल्नरेबल चिल्ड्रन है, या तो उनकी चाइल्ड मैरिज हो रही है, या फिर वो, अ, ऑर्फन्स हैं, उनके पेरेंट्स नहीं हैं, या सपोज कुछ चिल्ड्रन हैं जो कि काफ़ी पुअर हैं और उनको स्कूलिंग एजुकेशन नहीं मिल रही, उनको हेल्थ बेनिफिट्स नहीं मिल रहे, या ऐसे कुछ चिल्ड्रन हैं जिन्होंने कुछ क्राइम करा है जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के अंदर। तो बहुत सारे ऐसे जो चिल्ड्रन हैं जो कि वल्नरेबल हैं, सिंपल, सिंपली उनको प्रोटेक्शन दी जाती है। मतलब काफ़ी वाइड इसके डायमेंशंस हैं और ये ministry of women and child development के अंदर आता है। जो आई सी पी एस है, इवन दो ये सेंट्रल लेवल पे फॉर्म हुआ है, इसका जो एक्चुअली इंप्लीमेंटेशन है वो स्टेट गवर्नमेंट्स करती है। एंड इसीलिए डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट है उसको हेड करते हैं डिस्ट्रिक्ट चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर। तो ये जो चाइल्ड प्रोटेक्शन ऑफिसर है ना, इन ये आते कहाँ से हैं? ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पर एग्जिस्ट करते हैं, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आई सी पी एस के अंदर जो यूनिट है उसको ये हेड करते हैं। ये बेसिक चीज़ आपको पता होनी चाहिए, इस पर प्रीलिम्स में क्वेश्चन बन सकता है। और वैसे भी आपको आइडिया होना चाहिए कि चिल्ड्रन का जो प्रोटेक्शन है वो उसका जो ओवरऑल सिस्टम है वो इंडिया में क्या है। और जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 है, जो सबसे लेटेस्ट सर्वे है, उसमें ये मेंशनड है कि राजस्थान के अंदर ऑलमोस्ट 25% वुमेन जो कि 20 से 24 साल की है, वो ये बोलती हैं कि उनकी चाइल्ड मैरिज हुई है। अगेन ये जो डेटा है ये इंडियन, इंडिया लेवल का डेटा नहीं है, ये राजस्थान स्टेट का डेटा है, but still it is very important. अगर, अ, ऐसा कोई इशू आता है या मेंस में कोई क्वेश्चन आता है चाइल्ड मैरिज का या फिर गर्ल चाइल्ड का, वहाँ पे आप इस डेटा को डेफिनेटली यूज़ कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट न्यूज़ में। From Nagarjuna Sagar to Srisailam on 7 hour cruise covering 120 kilometre. तो एक फेरी सर्विस, एक बोट सर्विस चालू हुई है, बट ये जो न्यूज़ है हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है ये ये जो डैम्स है ना, ये न्यूज़ में आ गए हैं, तो अब ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गए। ठीक है, इसी तरह से आपको न्यूज़ पढ़नी होती है कि यहाँ पे फेरी चल रही है इतने किलोमीटर, ये कोई नेशनल लेवल तो प्रोग्राम तो है नहीं जो आपसे प्रीलिम्स में यूपीएससी में पूछा जाएगा, नहीं, लेकिन ये जो लोकेशन है ये आ गई प्लेस इन न्यूज़ में पार्ट बन गई है और ये इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इसमें आपको बस मैप देखना है क्योंकि जो एक्चुअल न्यूज़ का कॉन्टेंट है वो इंपॉर्टेंट नहीं है। अब देखो ये जो वाटर बॉडी है, ये जो पूरी वाटर बॉडी आपको यहाँ पे दिख रही है, ये एक वाटर बॉडी हो गई, और ये जो वाटर बॉडी आपको यहाँ दिख रही है ये दूसरी वाटर बॉडी हो गई। इन दोनों को ही कनेक्ट करा गया है, ठीक है, इन दोनों को ही कनेक्ट करा गया है। तो ये वाली जो वाटर बॉडी है जो कि मैंने ग्रीन में मार्क करी है, ये दिस इज नागार्जुन सागर, और ये जो रेड वाली वाटर बॉडी मैंने मार्क करी है ये है श्रीशैलम डैम, ठीक है। तो ये है नागार्जुन सागर डैम और ये है श्रीशैलम डैम। अब देखो हो क्या रहा है इसमें, अगर आप ढंग से ऑब्जर्व करोगे तो कुछ रिवर्स जा रही है, एक रिवर यहाँ से जा रही है नीचे से, ठीक है, और एक रिवर यहाँ से ऊपर से आ रही है, और फिर एक रिवर देखो पूरे यहाँ पे ट्रेस करते हुए इसको कनेक्ट कर रही है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे जोग्राफिकल फीचर्स दिख रहे हैं। तो ये है श्रीशैलम डैम, ये है नागार्जुन सागर डैम। इनको जो कनेक्ट कर रही है रिवर, ये कौन सी है? ये है कृष्णा रिवर। बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। ये जो ऊपर से श्रीशैलम डैम के अंदर रिवर आ रही है, यहाँ से आ रही है रिवर, ये भी कृष्णा रिवर ही है, और कृष्णा रिवर को नीचे से ज्वाइन कर रही है, नीचे मतलब सदर्न डायरेक्शन से ज्वाइन कर रही है तुंगभद्रा रिवर। ये सारे फैक्ट्स आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये न्यूज़ में है, और वैसे भी ये न्यूज़ में ना, न, नहीं भी होता तब भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इकोलॉजिकल एक एरिया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व भी है ये पूरा रीजन, ठीक है। देखो ये कंटीगुअस रीजन बना हुआ है इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये है श्रीशैलम डैम, ये है नागार्जुन सागर डैम, इनको कनेक्ट कर रही है कृष्णा रिवर। कृष्णा रिवर और तुंगभद्रा रिवर दोनों आके मिल रहे हैं श्रीशैलम डैम के अंदर, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली। और क्या इंपॉर्टेंट चीज़ है? एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये जो रिवर है ना, ये एज अ बॉर्डर काम कर रही है। किसकी बॉर्डर? इस रिवर के ऊपर है तेलंगाना और इस रिवर के नीचे है आंध्र प्रदेश। तो ये एक बॉर्डर भी है तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की। बहुत ही सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स यहाँ पर है। फाइनल इंपॉर्टेंट डिटेल यहाँ पे आपको एक और चीज़ दिख रही है which is Nallamala forest, जो कि इस पर्टिकुलर रिजर्वायर के पास है। तो जो पूरा इकोसिस्टम यहाँ पे बना हुआ है इसको इसी तरह से आपको पढ़ना है और याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। India committed to Sendai framework for risk reduction. तो जो पीके मिश्रा है, जो प्राइम मिनिस्टर मोदी के सेक्रेटरी हैं, प्रिंसिपल सेक्रेटरी, उन्होंने बोला है कि जो रिस्क रिडक्शन है उसमें इंडिया सेंडाई फ्रेमवर्क के लिए कमिटेड है। अब रिस्क रिडक्शन क्या होता है, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे डिजास्टर रिस्क रिडक्शन। लैंडस्लाइड आ गया, एवलांच आ गया, वॉल्केनिक इरप्शन हो गया, फ्लड्स आ गई, ड्राउट आ गया, या फिर सुनामी आ गई, उसके अलावा साइक्लोन आ गया, ठीक है। तो जितने भी एनवायरमेंटल हजार्ड्स पॉसिबल हैं, अर्थक्वेक आ गया, उससे क्या हमारे पास ऐसी टेक्नोलॉजी है कि हम उनसे बच सकें और इन सारे आपदाओं से मैनेज करने के लिए हम कितने प्रिपेयर्ड हैं।
ठीक है, इस प्रिपेयर्डनेस को इंश्योर करने के लिए जब ये आपदा आ जाए और उसके बाद कैसे डील करना है, तो उनसे मिटिगेट करने के लिए, और फ्यूचर में ये आपदाएँ आने वाली तो है ही, तो हम कैसे अडेप्ट कर रहे हैं अडेप्टेशन के लिए, इन तीनों चीज़ों के लिए ग्लोबल लेवल पे कुछ फ्रेमवर्क्स बने हैं, उन्हीं को बोला गया है सेंडाई फ्रेमवर्क। सिंपल, यही इसका मेन एम है। और जो पी के मिश्रा जी हैं वो बोल रहे हैं कि इंडिया जो है कमिटेड है सेंडाई, सेंडाई फ्रेमवर्क की तरफ। ये जो सेंडाई फ्रेमवर्क है एक यूएन अग्रीमेंट था जो कि 2015 से 2030 तक डिजास्टर रिस्क रिडक्शन के टारगेट इसने बना रखे हैं कि भाई 2015 से 2030 तक जो ग्लोबल कम्युनिटी है वो कैसे कैसे अपने आप को डिजास्टर रेजिलिएंट बनाएगी। सिंपल यही है। और द मेन क्वेश्चन इज कि हमें ऐसा करना क्यों है, why are we focusing on disaster resilience? बहुत ही सिंपल है, क्योंकि हम चाहते हैं एक reduction in losses of life, life का जो लॉस होता है उसको कम करना है इन डिजास्टर के थ्रू। लाइवलीहुड्स, बहुत सारे लोगों की जॉब चली जाती है, उनका जो बेसिक लाइवलीहुड का तरीका है वो खराब हो जाता है। हेल्थ, बहुत सारे ऐसे डिजास्टर्स हैं जिसके थ्रू हेल्थ खराब हो जाती है। जब भी फ्लड होता है या साइक्लोन होती है तो वाटर बॉर्न डिजीजेज के कार के जो इंस्टेंसेस है बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। Then, uh, economic, physical and economic, physical, social, cultural and environmental जो एसेट्स हैं लोगों के वो भी खराब हो जाते हैं। ये सारे ना, ये नाम लिखे हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन में ही है, सेंडाई फ्रेमवर्क के अंदर ही ये सारे चीज़ें लिखी हैं। तो डिजास्टर रिस्क रिडक्शन जो है इस पे मेंस में क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं और ये चीज़ें प्रीलिम्स में भी पूछी जाएगी। लेकिन ये जो पूरा पैराग्राफ है ना, आई विल रिकमेंड आप मेंस के पर्सपेक्टिव से तो याद करके ही चलो, क्योंकि डिजास्टर रिस्क रिडक्शन में अगर कोई क्वेश्चन आता है और आपने पैराग्राफ इंट्रोडक्शन में या बॉडी या कंक्लूजन में लिखा है तो it gives a good impression. Mains में इत-, अ, प्रीलिम्स में ये चीज़ें नहीं पूछी जाएगी, मेनली सेंडाई फ्रेमवर्क के जो फैक्ट्स हैं वो ज़्यादा पूछे जाएँगे। तो economical assets, physical assets, social, cultural and environmental assets बचाने की यहाँ पे कोशिश की जाएगी। Endorse by UN general assembly 2015 में इसको लॉन्च करा गया था, सिंपल। लेकिन क्या ये सेंडाई, ये जो, अ, सेंडाई फ्रेमवर्क है, क्या ये पहला कोई फ्रेमवर्क है जो कि डिजास्टर रिस्क रिडक्शन की बात करता है? ऐसा नहीं है। इसके पहले भी एक ह्योगो फ्रेमवर्क एग्जिस्ट करता था जो कि 2005 से 2015 तक उसका टाइम पीरियड था। वो 2015 में एक्सपायर हो जाता है और इसलिए फिर इसको, अ, इसके लिए एक सक्सेसर अग्रीमेंट बनाया जाता है जिसको बोला जाता है सेंडाई फ्रेमवर्क। और ये जो सेंडाई फ्रेमवर्क है मैंने आपको बताया 2030 तक चलेगा। जब ये एक्सपायर हो जाएगा तो कोई और नया फ्रेमवर्क आएगा। लेकिन 2030 तक बहुत सारे डिफरेंट फ्रेमवर्क्स हैं डिफरेंट एस्पेक्ट्स में जो सेंडाई फ्रेमवर्क के साथ चलेंगे। वो कौन से हैं? एक तो Paris agreement on climate change जो कि U N F triple C की ट्वेंटी फर्स्ट कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज में लॉन्च हुआ था 2015 में। इसका भी सिमिलर एम ही है ना। देखो क्लाइमेट चेंज के कारण लैंडस्लाइड बढ़ रहे हैं।
देन फ्लड्स बढ़ रहे हैं, साइक्लोन्स बढ़ रहे हैं। तो क्लाइमेट चेंज और सेंडाई फ्रेमवर्क काफ़ी इंटरलिंक्ड हो गए। फिर Addis Ababa action agenda for financing of development, ये 2015 में लॉन्च हुआ था इथियोपिया में। अब ये भी काफ़ी सिमिलर है, यहाँ पे हम फाइनेंस कर रहे हैं डेवलपमेंट के लिए और ये इथियोपिया में लॉन्च हुआ है तो आपको समझ में आ रहा है कि ये डेवलपिंग कंट्रीज में डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं और डिजास्टर से सबसे ज़्यादा नुकसान डेवलपिंग कंट्रीज का ही होता है, तो ये भी लिंक हो गए। फिर new urban agenda, UN Habitat का जो थर्ड समिट थी वो कीटो में हुई थी एंड जापान में टू थाउजेंड सिक्सटीन में, वहाँ पे एक न्यू अर्बन एजेंडा लॉन्च हुआ था। अब ये क्या है, ये भी सेम चीज़ की बात कर रहे हैं कि जो अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बेटर होना चाहिए। इंडिया में अभी क्या चल रहा है, अर्बन फ्लड, ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स फिनोमेना इंडिया में चल रहा है। तो द थिंग इज कि ये भी डिजास्टर रिस्क रिडक्शन से लिंक्ड है और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो 2015 से ट्वेंटी थर्टी, ट्वेंटी थर्टी आएगा यहाँ पे थ्री जीरो, यहाँ तक जो चल रहे हैं वो तो खैर अपने साथ है ही। तो ये चारों नाम आपको ध्यान रखने हैं, प्रीलिम्स में इनकी बेसिक डिटेल्स पूछी जा सकती है। चलते नेक्स्ट न्यूज़ में, verification patrolling begins in Depsang India. ये न्यूज़ पिछले दो तीन महीने से कंटिन्यूसली आ रही है कि इंडिया एंड चाइना ने एक बॉर्डर अग्रीमेंट करा है जिसमें ये बात की गई है कि दोनों जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है इंडिया और, अ, चाइना का, चाइना ऑक्यूपाइड इंडिया या चाइना ऑक्यूपाइड लद्दाख, जिसको स्काई अक्साई चिन भी बोला जाता है, ठीक है, ये जो रीजन के बीच में जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, यहाँ पे दोनों जो मिलिट्रीज हैं वो थोड़ा सा पीछे हटेंगी एंड कंट्रोल्ड पेट्रोलिंग यहाँ पर होगी, मतलब वो बारी बारी से आके यहाँ पे पेट्रोल करके चले जाएँगे। इससे क्या होगा, ये दो बहुत बड़े फ्रिक्शन पॉइंट्स थे। फ्रिक्शन पॉइंट मतलब यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन था, यहाँ पे जो सोल्जर्स थे काफ़ी बार फिजिकली एक दूसरे से लड़े भी, वायलेंट एक्शन भी हुआ। तो इन फ्रिक्शन पॉइंट को कम करने के लिए, डिसएंगेज करने के लिए, इस पूरे, अ, फ्रिक्शन को डिसएंगेजमेंट के लिए बोला गया कि देमचौक और देपसांग, ये जो दो फ्रिक्शन पॉइंट्स थे, यहाँ से वो जो सोल्जर्स हैं पीछे हट जाएँगे। अब इंपॉर्टेंट आपके लिए क्या है, देखो ये जो पूरा रीजन है, अभी मैं आपको बहुत ही छोटे से मैप बनाता हूँ। ये जो रीजन है, this is region which is part of Jammu and Kashmir, जो अभी इंडिया के अंदर कंट्रोल में है। और ये जो पूरा रीजन है ये वो पार्ट है कश्मीर का जो कि पाकिस्तान ने इलीगली ऑक्यूपाई कर रखा है। देन ये जो रीजन है लद्दाख का, ये वो रीजन है जो इंडिया के अभी, अ, अंदर है, और ये वाला जो रीजन है ये वो रीजन है लद्दाख का जो चाइना ने इलीगली ऑक्यूपाई कर रखा है। सिंपल। तो अब इसमें आपको क्या ध्यान रखना है कि जो लाइन अभी जो लद्दाख इंडिया के पास है और वो लद्दाख का रीजन जो चाइना ने इलीगली ऑक्यूपाई कर रखा है, इन दोनों को जो लाइन सेपरेट करती है अभी ग्राउंड पे, उसको हम एल ए सी बोलते हैं, line of actual control. Simple. और ये जितनी भी लोकेशन यहाँ पे मेंशन है इनको आपको ध्यान रखना है क्योंकि क्वेश्चंस ऐसे आते हैं प्रीलिम्स में, क्योंकि ये सारे लोकेशंस न्यूज़ में रहे हैं और वो क्वेश्चन ऐसे पूछ लेंगे कि इन लोकेशंस को आप नॉर्थ टू साउथ अरेंज करो। ऐसे क्वेश्चंस आए भी हैं और आएँगे भी। देखो सियाचिन ग्लेशियर यहीं पे एग्जिस्ट करता है।
एंड सबसे ऊपर है देपसांग प्लेन, उसके नीचे है गलवान वैली, जिसमें दो तीन साल पहले बहुत ही बड़ा एक वायलेंट क्लैश हुआ था इंडिया और चाइनीज़ सोल्जर्स के बीच में। उसके नीचे है hot springs, then Pangong lake, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक है जो कि दोनों कंट्रीज़ के अंदर है, क्योंकि इसका एक छोर इंडिया में है, बाकी जो इसका दूसरा पोर्शन है वो चाइना में है। और नीचे है डेमचौक जो काफ़ी साउथ में है लद्दाख के रीजन के अंदर। तो ये सारे जितने भी मैंने आपको साइट्स बताई हैं, आपको नॉर्थ टू साउथ इनको याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर क्वेश्चंस बनेंगे। चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ पर। New scheme for ICMR seeks to foster novel ideas to develop health sector. ये बहुत ही छोटी सी न्यूज़ है, मतलब जो आईसीएमआर है, Indian Council for Medical Research, वो ऐसे बहुत सारे प्रोजेक्ट्स लॉन्च करता ही रहता है। बट ये जो प्रोजेक्ट है फर्स्ट इन वर्ल्ड चैलेंज, इसका आपको नाम ध्यान रखना है क्योंकि प्रीलिम्स में ये पूछ लेंगे कि फर्स्ट इन वर्ल्ड चैलेंज किसने लॉन्च करा है, तो ये आईसीएमआर ने लॉन्च करा है। यहाँ पे बेसिकली जो आईसीएमआर है उसने एक चैलेंज क्रिएट करा है कि कौन सा साइंटिस्ट या कौन सी साइंस की टीम एक बहुत ही इनोवेटिव आइडिया लेके आती है ताकि जो अभी हमारे कंट्री में हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करा जाए। एक्चुअली क्या सोल्यूशंस तो बहुत सारी हेल्थ प्रॉब्लम्स के हैं, लेकिन उनको इम्प्लीमेंट करने में जो मॉडल्स हैं वो बहुत ही डिले करते हैं। तो ऐसा कोई ना कोई इनोवेटिव आइडिया जिससे हेल्थ प्रॉब्लम्स को बहुत ही अच्छे से सॉल्व करा जाए, इसमें कुछ भी इनोवेटिव आइडिया हो सकता है, डेटा कलेक्शन का, जो डिजीज़ को ट्रैक करने का, बहुत सारे तरह से आइडियाज़ को इन्वाइट करा गया है। चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ पर। Doctors ask NMC for a simpler way to register. अब ये भी एक छोटी सी न्यूज़ है, इसमें एक्चुअली कुछ ना बॉडीज़ का नाम मेंशन है तो वो हमारे लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है और कुछ स्टैटिक डिटेल यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाती है बिकॉज इसको यहाँ पे मेंशन करा गया है। तो एक बार न्यूज़ को देखते हैं, फिर हम स्टैटिक डिटेल पे भी चलेंगे। तो न्यूज़ ये है कि डॉक्टर्स ये बोल रहे हैं कि देखो जो हेल्थ है ना, ये डॉक्टर्स नहीं बोल रहे, मैं बता रहा हूँ, हेल्थ स्टेट लिस्ट में आता है एज अ सब्जेक्ट, ठीक है। तो जो हेल्थ है वो स्टेट लिस्ट है, मतलब जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो हेल्थ से रिलेटेड लॉज बनाएंगी, एंड दैट इज़ वाई जो ज़्यादातर जो डॉक्टर्स हैं वो स्टेट के अंदर रजिस्टर्ड है। जो भी डॉक्टर्स प्रैक्टिस करते हैं वो जितने भी स्टेट गवर्नमेंट्स हैं उनके अंदर स्टेट गवर्नमेंट का एक डॉक्यूमेंट है जिनके अंदर ये सारे के सारे डॉक्टर्स रजिस्टर होते हैं। अब क्या होता है, अब ये होता है कि सेंट्रल लेवल पे नेशनल मेडिकल रजिस्ट्री, सो जो सेंट्रल लेवल पे गवर्नमेंट बोलती है कि हम एक नेशनल मेडिकल रजिस्ट्री बनाएंगे या एक नेशनल मेडिकल रजिस्टर बनाएंगे, जिसमें क्या होगा, वो एक नेशनल रिकॉर्ड होगा इंडिया में जितने डॉक्टर्स हैं उन सबका। तो अभी क्या होता था, स्टेट वाइज डॉक्टर्स की लिस्ट थी, गवर्नमेंट बोलती है कि हम एक नेशनल लेवल पे ये लिस्ट बनाना चाहते हैं, सिंपल। और ये जो नेशनल मेडिकल रजिस्टर की जो लिस्ट है ये नेशनल मेडिकल कमीशन जो कि नेशनल लेवल पर है उसके अंदर ये लिस्ट रहेगी। तो अब क्या करना है सारे डॉक्टर्स को, ऑब्वियसली जो उनका स्टेट का डेटा है वो उनको अपने नेशनल वाली जो लिस्ट है उस पर अपडेट करना है। और इस अपडेट के दौरान आधार में कुछ मिसमैच की डिटेल्स आ रही हैं, कभी-कभी तो स्पेलिंग नेम की डिटेल्स की मिस्टेक है, या आपने भी देखा होगा कि कभी लोगों के आधार डिटेल पे, आधार कार्ड पे बहुत सारी मिस्टेक्स होती हैं, तो उसके कारण ये मिसमैच बहुत हो रहा है। और ये जो ट्रांजिशन है जो स्टेट मेडिकल बोर्ड के जो रजिस्ट्रेशन हैं उनको हमें ट्रांजिशन करना है नेशनल मेडिकल रजिस्टर में, इसमें काफ़ी प्रॉब्लम्स आ रही हैं क्योंकि डेटा डिस्क्रिपेंसी है। जो नेशनल मेडिकल रजिस्टर है ये यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ला रही है एंड ऑब्वियसली जो डॉक्टर्स हैं वो ये बोल रहे हैं कि क्यों ना जो स्टेट रजिस्ट्रेशन है वो ऑटोमेटिकली आप नेशनल रजिस्टर में कन्वर्ट कर दो। मतलब ये बोल रहे हैं कि जो स्टेट का डेटा है ना वो सारे स्टेट का डेटा आप नेशनल मेडिकल रजिस्टर में कॉपी पेस्ट कर लो डायरेक्टली। लेकिन अभी क्या रिक्वायर्ड है कि डॉक्टर्स ये सारा डेटा खुद से इंडिविजुअली भरें, तो इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम्स हो रही है डेटा मिसमैच में, तो ये थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद ये जो नेशनल मेडिकल रजिस्टर है मैंने आपको बताया था, ये नेशनल मेडिकल कमीशन इसको मैनेज करेगी एनएमसी एक्ट के अंदर, ठीक है। नेशनल मेडिकल मेडिकल कमीशन का जो एक्ट है 2019 का, जिसके थ्रू वो मेडिकल कमीशन खुद ही बना था, उसी के अंदर एक ethics and medical registration board है, ठीक है। मतलब जो नेशनल मेडिकल कमीशन है वही नेशनल मेडिकल रजिस्टर को तैयार करेगी और उसी में वो स्टोर रहेगा। लेकिन देखा जाए तो इसके अंदर भी एक छोटी सी बॉडी है जिसका नाम है ई एम आर बी, मतलब ethical ethics and medical registration board. Technically देखा जाए तो वो ही है एनएमसी के अंदर जो इस एनएमआर को मैनेज करेगी। ये आपको ध्यान रखना है। इसमें सारे एमबीबीएस डॉक्टर्स को रजिस्टर करना है। एंड ये जो डेटा है ये भी एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये जो डेटा होगा इसमें से कुछ डेटा पब्लिक देख सकती है और कुछ डेटा होगा जो कि सिर्फ इस बॉडी के पास रहेगा, वो पब्लिकली अवेलेबल नहीं होगा। ये जितने भी मैंने आपको फैक्ट्स बताए हैं इन सब पे प्रीलिम्स पे क्वेश्चंस बन सकते हैं and that is why it is important, ये आपको ध्यान रखना है। चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ पे। Study finds long term dynamics of transplanted stem cells. तो स्टेम सेल्स के ऊपर पहले भी मैंने एक न्यूज़ को कवरेज दी थी दो तीन दिन पहले, दो तीन सेशंस पहले, तो आप उसको भी प्लीज़ जाके देख सकते हो। उसके अलावा मैं आपको बहुत ही बेसिक्स बता देता हूँ स्टेम सेल्स का। एक्चुअली यहाँ पे तो सिर्फ न्यूज़ मेंशन है, मैं आपको थोड़ा सा स्टैटिक पोर्शन समझा देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा स्टेम सेल्स के बारे में समझ में आ जाए अगर अब तक नहीं पता है तो। स्टेम सेल्स वो सेल्स होते हैं जो किसी भी सेल में डिफ्रेंशिएट हो सकते हैं, मतलब ये ऐसे सेल्स हैं जो किसी और सेल में बदल सकते हैं। अब ऐसा क्यों होता है? सिंपल सी बात है, अगर आपको कभी चोट लगी है, फिंगर पे कोई कट आया है, तो आपने देखा होगा कि 10-15 दिन में वो जो पूरा जो वुंड है वो हील हो जाता है, वो ठीक हो जाता है। मतलब यहाँ पे जो स्किन सेल्स किसी भी इंजरी के कारण खत्म हो गए थे, वो स्किन सेल्स वापस आके बन गए, वो रीजनरेट हो गए, ठीक है। ये डेफिनेटली आपने देखा होगा वो रीजनरेट हो गए। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि हमारी बॉडी में कुछ स्टेम सेल्स स्टोर्ड हैं जो हमारी बॉडी के कुछ पार्ट्स, ठीक है, सारे नहीं बट कुछ पार्ट्स को वो रीजनरेट कर सकते हैं। वो रीजनरेट कैसे करते हैं? क्योंकि ये स्टेम सेल्स ढूंढते हैं कि हमारी बॉडी का कौन सा पोर्शन इंजर हुआ है। अगर ब्लड में कुछ ब्लड सेल्स कुछ इंजर हुए हैं तो ये जो स्टेम सेल्स है ना, ये खुद ब्लड सेल्स में कन्वर्ट हो जाएंगे और ब्लड में वो जो कमी है उसको पूरी कर देंगे। अगर लिवर डैमेज हुआ है तो स्टेम सेल्स लिवर में कन्वर्ट हो जाएँगे। लिवर मतलब लिवर में कन्वर्ट नहीं होंगे, लिवर सेल्स में कन्वर्ट हो जाएँगे और लिवर में जो छोटा सा डैमेज है उसको पूरा कर देंगे। अगर हमारी स्किन सेल्स में कुछ डैमेज हो गए तो स्टेम सेल्स क्या करेंगे, उनको पता है कि स्किन सेल्स में प्रॉब्लम है तो वो खुद स्किन सेल्स में कन्वर्ट हो जाएँगे। मतलब ये जो स्टेम सेल्स हैं ये मल्टीपल सेल्स में कन्वर्ट हो चुके हैं, हो सकते हैं और ये हमारी बॉडी के अंदर स्टोर्ड रहते हैं। एक अडल्ट बॉडी में यूजुअली जो स्टेम सेल्स हैं वो बोन मैरो के अंदर होते हैं। बोन मैरो क्या होता है? बोन मैरो बेसिकली एक बहुत ही सॉफ्ट टिश्यू है और ये कहाँ पे मिलता है? बोन के अंदर। जो हमारी बोन्स हैं उनके अंदर मिडल में एक बहुत ही सॉफ्ट टिश्यू होता है, इसी के अंदर जो स्टेम सेल्स हैं वो अडल्ट बॉडी में स्टोर होते हैं। तो आप देख सकते हो कि अगर किसी का हाथ ही कट जाए पूरा, ठीक है, तो क्या उसका पूरा हाथ बन जाएगा? ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि जो स्टेम सेल्स हैं ये सारे सेल्स में कन्वर्ट नहीं हो सकते और जितना कन्वर्जन हो सकता है वो भी काफ़ी लिमिटेड है। तो मतलब जो अडल्ट स्टेम सेल्स हैं उनकी जो कैपेसिटी है बाकी सेल्स में कन्वर्ट होने की वो काफ़ी लिमिटेड है, बट फिर भी वो अपना काम कर सकते हैं। ये स्टेम सेल्स होते हैं। तो किसी की बॉडी में मान लेते हैं ब्लड कैंसर है, तो मतलब जो उसके ब्लड सेल्स है ना, ब्लड कैंसर मतलब जो ब्लड सेल्स हैं उनके डीएनए में ऐसे म्यूटेशन आ चुके हैं कि जो ब्लड सेल्स हैं नॉर्मली बिहेव नहीं करते। क्योंकि ब्लड का काम क्या होता है? ब्लड का काम होता है ऑक्सीजन ले जाना एक जगह से दूसरी जगह। बहुत सारे जो न्यूट्रिशन होते हैं वो एक जगह से दूसरी जगह ले जाना होता है। अगर ब्लड कैंसर है तो जो ब्लड के सेल्स हैं वो ये काम करेंगे ही नहीं, तो एक ह्यूमन के अंदर तो बेसिक जो नीड है बॉडी की वो हो ही नहीं पाएगी पूरी। तो क्या करा जाता है, एक जो हेल्दी पर्सन है, एक हेल्दी पर्सन है उसके बोन मैरो में से स्टेम सेल निकाले जाएँगे, उनको कल्चर करके ब्लड सेल में कन्वर्ट करा जाएगा और फिर जो ये जो पर्सन था जिसके अंदर ब्लड कैंसर था उसके ब्लड सेल्स को रिप्लेस करा जाएगा, या कभी-कभी स्टेम सेल्स को डायरेक्टली डाल दिया जाता है। इसमें बहुत सारी डिफरेंट स्टेम सेल थेरेपी के तरीके होते हैं, बट हेल्दी पर्सन से एक अनहेल्दी पर्सन के बॉडी के अंदर स्टेम सेल को ट्रांसप्लांट करा जाता है, उसी को कहते हैं स्टेम सेल ट्रांसप्लांट। रिसर्च में देखा गया है कि जो स्टेम सेल ट्रांसप्लांट की जो सक्सेस है वो डिपेंड करती है डोनर के एज पे। डोनर मतलब जो हेल्दी इंसान है जिसके अंदर से स्टेम सेल्स निकाल के दूसरे की बॉडी के अंदर डाले जा रहे हैं, जो कि अनहेल्दी इंसान है, तो जो डोनर पर्सन है अगर इसकी एज ज़्यादा है तो उसकी स्टेम सेल ट्रांसप्लांट कब तक इफेक्टिव रहेंगे, वो थोड़े कम टाइम तक इफेक्टिव रहेंगे। बस यही एक रिसर्च थी जो आपको ध्यान रखनी है। बट इस रिसर्च के कारण स्टेम सेल्स न्यूज़ में आ गए हैं और बायोटेक्नोलॉजी पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस बनते हैं अब प्रीलिम्स में, इसलिए ये स्टैटिक बताना भी ज़रूरी था। Next news, W H O's database on polio cases hides more than it reveals. ये बहुत बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो इसके बारे में मैं आपको एक बार समझा देता हूँ क्योंकि ये बहुत सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स मेंशन है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट टर्म्स मैं आपको एक बार स्टैटिक समझाता हूँ, आपको बहुत सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगी। होता यह है, पोलियो एक ऐसी पोलियो एक बीमारी है जो कि वायरस के कारण होती है, ठीक है। वो अगर किसी को हो जाती है तो वो जो पर्सन है अनफॉर्चुनेटली पैरालिसिस उसकी बॉडी में आ जाता है। यूजुअली जो लेग्स हैं वो वीक हो जाते हैं एंड वो जो पर्सन है अनफॉर्चुनेटली वो अपनी रेस्ट ऑफ द लाइफ के लिए उसको अब एक व्हील चेयर पे बैठे रहना होगा। यूजुअली ये जो डिजीज़ हैं ये चिल्ड्रन को अफेक्ट करती है, मतलब बहुत ही अर्ली एज में ही अगर किसी के अंदर पोलियो वायरस एग्जिस्ट करता है तो वो उसको अफेक्ट कर जाएगा और वो बच्चा पूरी लाइफ के लिए अनफॉर्चुनेटली पैरालिटिक हो जाएगा, ठीक है। तो क्या सोचा गया कि एक वैक्सीन बनाते हैं, ठीक है, वैक्सीन बनाएंगे, सारे बच्चों को दे देंगे। आपने अमिताभ बच्चन का ऐड भी देखा होगा, दो बूंद जिंदगी की, वो यही बोल रहे हैं कि पोलियो वैक्सीन को एडमिनिस्टर करा जाए ताकि बच्चों को एटलीस्ट ये चीज़ ना हो, ठीक है। फिर क्या होता है, फिर ये होता है कि 2011 में इंडिया बोलता है कि हम सारे लोगों को वैक्सीन दे चुके हैं और हमारे कंट्री में कोई भी केस नहीं आया। डब्ल्यू एच ओ बोलता है अच्छा ठीक है, 3 साल वेट करते हैं। 3 साल डब्ल्यू एच ओ ने भी देखा और पता चला कि 2014 तक कोई केस आया नहीं, तो 2014 में इंडिया को पोलियो फ्री डिक्लेयर कर दिया जाता है, बात खत्म। लेकिन जब पोलियो फ्री कोई कंट्री डिक्लेयर होती है, इसका मतलब ये नहीं है कि ज़ीरो केसेस हैं, क्योंकि देखो इंडिया में one point four, uh, sorry, one forty crore लोग हैं, तो कहीं ना कहीं तो हो सकता है ना कि पोलियो किसी को हो जाए। तो वो जो ऑड केसेस हैं, एक्सेप्शनल केसेस हैं, उनको काउंट नहीं करा जाता, फिर भी फ्री स्टेटस दे दिया जाता है। अब क्या हुआ, अब ये हुआ है कि डब्ल्यू एच ओ ने देखा कि, या फिर एक न्यूज़ आई कि मेघालय के एक बच्चे को पोलियो हुआ है। फिर 3 महीने तक या बहुत टाइम तक इस पे डब्ल्यू एच ओ ने कोई एक्शन नहीं लिया। जो ऑथर हैं इस आर्टिकल के, वो क्लेम कर रहे हैं कि इंडियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने भी या जो स्टेट, स्टेट हेल्थ डिपार्टमेंट है उन्होंने भी कोई खास एक्शन नहीं लिया। और अभी जो रिसेंट रिसर्च की है डब्ल्यू एच ओ ने, कोलकाता के पानी में भी पोलियो मिला है हमें। तो ये पोलियो आ कहाँ से रहा है जब इंडिया में वो फ्री हो चुका है? तो अब एक नया कॉन्सेप्ट आता है कि भाई ये जो पोलियो है ये नेचुरल पोलियो नहीं है, ये पोलियो है वैक्सीन डिराइव्ड। मतलब ये कहाँ से आ रहा है? ये आ रहा है वैक्सीन से ही। ऐसे कैसे? तो अब चलते हैं कि ये जो वैक्सीन दी गई थी ये किस टाइप की वैक्सीन थी। पहली बात तो ये ओरल वैक्सीन थी। ओरल मतलब दो बूंद जिंदगी की, मतलब बच्चों को जो वैक्सीन है वो दो ड्रॉप्स उनको पिलाई जा रही थी। यूजुअली जो वैक्सीन है, जो कोविड की वैक्सीन थी, वो इंजेक्शन से लग रही थी। अब बच्चे क्या होते हैं, वो इंजेक्शन से बहुत डरते हैं, इसलिए इनके लिए ओरल वैक्सीन निक-, निकाली गई कि उनको ओरली दो बूंद पिलाई जाएगी, ठीक है। ये ओरल वैक्सीन थी। अब इस वैक्सीन के अंदर था क्या, ये भी एक क्वेश्चन है। इन वैक्सीन के अंदर क्या था, एक वीकन्ड वायरस। मतलब वैक्सीन में ही वायरस था, बट वो वीकन था। ऐसा क्यों था? ऐसा इसलिए था कि अगर किसी की बॉडी के अंदर, देखो अगर कोई वाइल्ड पोलियो है, वाइल्ड मतलब जो नेचुरली पोलियो वायरस है, तो जो वाइल्ड पोलियो वायरस है वो किसी की बॉडी में पहुंचा तो उसको पैरालिसिस हो क्यों रहा है? वो इसलिए हो रहा है क्योंकि उसका जो बॉडी का इम्यून सिस्टम है उसको पता ही नहीं है कि ये जो वायरस आ रहा है उससे लड़ना कैसे है, है ना। तो वो जो बॉडी है ना उसको कुछ दिन लगते हैं, कुछ महीने लगते हैं सीखने के लिए कि इस वायरस से लड़ना कैसे है, लेकिन तब तक वायरस इस बच्चे को पैरालिटिक बना चुका है। तो अब बॉडी ने सीख लिया, उसको कोई फायदा नहीं है। तो क्या सोचा गया, क्यों ना हम एक वीकेंड वायरस इनकी बॉडी में डालें। इससे क्या होगा, ये जो वायरस है ये इस बॉडी को पैरालिसिस तो कॉज करेगा नहीं, मतलब कुछ भी डैमेज कॉज नहीं करेगा, लेकिन जो इम्यून सिस्टम है ना वो इस वायरस से लड़ना सीख जाएगा एक दो हफ्ते में या एक महीने में। मतलब इम्यून सिस्टम तो इससे लड़ना सीख गया, लेकिन इस दौरान जितना टाइम इम्यून सिस्टम को लगा तब तक वायरस ने अटैक भी नहीं करा, क्योंकि बहुत ही वीक वायरस है, ये वायरस कुछ अटैक कर ही नहीं पाया। तो अब इम्यून सिस्टम ने क्या कर लिया, एक नोटबुक बना ली और लिख लिया कि पोलियो वायरस से हमें ऐसा लड़ना है। तो कल को कोई वाइल्ड पोलियो वायरस इस, अ, बेबी की बॉडी के अंदर आएगा तो अब वाइल्ड पोलियो वायरस एक्शन करने से पहले ही हमारी जो बॉडी का इम्यून सिस्टम है इस नोटबुक को पढ़ के तुरंत ही उसको, अ, न्यूट्रलाइज कर देगा, उसको ख़त्म कर देगा। तो यही वैक्सीन ऐसे काम करती है। बट अब इसमें आती है प्रॉब्लम। प्रॉब्लम क्या है, देखो ये वीकेंड वायरस है, वीकेंड मतलब बहुत ही बहुत ही वीक वायरस है, लेकिन ये लाइव है। लाइव मतलब ये अभी भी जिंदा है, ठीक है। वेल टेक्निकली इस पर भी एक बहुत बड़ी डिबेट है कि क्या वायरस जिंदा मानोगे या वो जिंदा नहीं है, उस पर नहीं जा रहे डिबेट पे। बट लाइव का मतलब है कि ये एक ऐसा वायरस जो कि काम कर सकता है, बट उसको इतना वीक कर दिया है कि वो काम नहीं कर पा रहे, राइट। बट प्रॉब्लम ये होती है, दो तरह की प्रॉब्लम यहाँ पे चालू हो जाती है। क्या प्रॉब्लम है दो तरह की? एक ऐसा बच्चा जिसकी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा कम है, जिसको हम कहते हैं इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड, मतलब उसको सिर्फ उसकी इम्यूनिटी सिर्फ पोलियो वायरस के अगेंस्ट कम नहीं है, उसकी इम्यूनिटी और चीज़ों के अगेंस्ट भी कम है। इस बेबी को बुखार बहुत जल्दी हो रहा है, इसको ब्लड की सर्कुलेशन में प्रॉब्लम आ रही है, इस बेबी को हो सकता है डायबिटीज़ हो। मतलब द थिंग इज़ कि हो सकता है कुछ ऐसे चिल्ड्रन हैं जो कि इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, जिनकी इम्यूनिटी बहुत ख़राब है। तो देखो आपने उनको वैक्सीन भी दे दी ना, तो उनका इम्यून सिस्टम इतनी सारी ऑलरेडी जो डिजीजेज हैं उनसे लड़ने में बिजी है। तो जब ये वैक्सीन वाला वायरस आ रहा है, इसका एम क्या था वैक्सीन वाले वायरस का, कि जो इम्यून सिस्टम है इससे लड़ेगा, और ये क्योंकि वायरस कुछ कर नहीं पाएगा तो तुरंत हार जाएगा, और इम्यून सिस्टम इसको हराने का तरीका लिख के अपने पास रख लेगा। लेकिन जो उसका इम्यून सिस्टम है बच्चे का, वो तो और बहुत सारी डिजीज से लड़ने में बिजी है, क्योंकि ये जो बच्चा है इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड है, तो वो इस वायरस से लड़ ही नहीं पाया ढंग से, इसको हरा ही नहीं पाया। और अब यहाँ से दो चीज़ें हो सकती है। एक चीज़, ये जो वायरस है क्योंकि ये हारा नहीं ना बॉडी से, और लेकिन ये वीकेंड है काफ़ी, बट स्टिल क्योंकि ये लाइव है, ये हमारी बॉडी में या इस बच्चे की बॉडी में अभी भी क्या करेगा, रेप्लिकेट हो रहा है, रेप्लिकेट होते जा रहा है, होते जा रहा है। यूजुअली क्या होता है कि इस रेप्लिकेशन प्रोसेस के पहले ही जो हमारा इम्यून सिस्टम है इस वायरस को रोक देगा, बट यहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा है क्योंकि इम्यून सिस्टम बिजी है और डिजीज से लड़ने में। तो जो वायरस है रेप्लिकेट होते जा रहे हैं, होते जा रहे हैं, होते जा रहे हैं, और एक टाइम ऐसा आता है कि रेप्लिकेशन के दौरान इस वायरस में कुछ म्यूटेशन हो जाता है, जिसके कारण ये जो वायरस है इसके पास एक ऐसी एडवांटेज आ जाती है कि अब अगर इम्यून सिस्टम जाग भी गया तब भी वो इस वायरस को मार नहीं पाएगा। तो ये जो वीकन वायरस था ये क्या हो गया, ये वीकन वायरस, यहाँ पे टर्म लिखा है, ये वीकन वायरस रिवर्ट हो गया अपने वायरुलेंट फॉर्म के अंदर। ठीक है, इसका बेसिकली यही मतलब है, वो पहले तो वायरुलेंट फॉर्म में था, उसको हमने वीकन करा, सुला दिया बेसिकली, उसको बहुत ही वीक कर दिया, लेकिन इतने टाइम तक वो उस इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड बेबी की बॉडी में रहा जितना वो उसको रहना नहीं चाहिए था, लेकिन वो रह गया, इम्यून सिस्टम ने उसको रोका नहीं, तो वो रेप्लिकेट करता गया, करता गया, करता गया, गलती से उसके अंदर ऐसी रेप्लिकेशन के दौरान म्यूटेशन आ जाती है जिससे उसको एडवांटेज मिल जाती है और वो जो वायरस है पावरफुल हो जाता है। तो वो क्या करेगा, अब उस बेबी को ही, क्योंकि वो पावरफुल हो गया, तो उस बेबी को ही वो क्या करेगा, पैरालिसिस कर देगा उसमें कॉज, क्योंकि यही तो करता है पोलियो वायरस। तो ये प्रॉब्लम एक हो जाती है। दूसरा क्या हो सकता है इससे कि ये जो वायरस है, दूसरी चीज़ क्या हो सकती है कि ये जो वायरस है ये मरा नहीं, ठीक है, लेकिन वो जो बेबी है उसने एक्सक्रीट करा, ठीक है, एक्सक्रीट करने के बाद ये जो वायरस है, मैंने क्या कहा, उसकी बॉडी में मर जाना चाहिए था, लेकिन इम्यून सिस्टम और सारे डिजीज से लड़ने के लिए बिजी है क्योंकि ये बेबी इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड है, तो ये वायरस मरा तो नहीं, बट ये जो वायरस है ये रेप्लिकेशन भी हो रहा है इसका, लेकिन मान लेते हैं कि इस बेबी की बॉडी के अंदर वो जो रेप्लिकेशन है उससे कोई ऐसा म्यूटेशन नहीं आया जिससे ये वायरस रिवर्ट हो गया हो, स्ट्रांग हो गया हो वापस, लेकिन ये बेबी है इसने एक्सक्रीट करा और सीवेज पाइपलाइन के थ्रू ये जो वायरस है ये आसपास वाले इलाकों में जो नदियाँ हैं वहाँ पे पहुँच गया। एक्चुअली इंडिया में जो वाटर वेस्ट मैनेजमेंट है वो अच्छा नहीं है, और ये जो वायरस है आसपास वाले पानी वाले इलाकों में पहुँच गया। अब देखो यहाँ पे तो वायरस अब अपना नॉर्मल काम कर रहा है ना, क्योंकि वायरस देखो कहाँ था, वैक्सीन के अंदर था, इस बेबी की बॉडी में पहुँचा, वहाँ पे इसको मर जाना चाहिए था, मरा नहीं, जिंदा है अभी भी वायरस, और वो अब एनवायरनमेंट में फैल चुका है वायरस, ठीक है, एनवायरनमेंट में फैल चुका है। मान लेते हैं ये जो रीजन है आसपास, यहाँ पे जो सारी सीवेज लाइन है वो नदियों में जाके मिलती है और इन्हीं नदियों से लोग पानी पीते हैं, और ये एक ऐसा इलाका है जहाँ पे वैक्सीन का जो प्रेवलेंस है बहुत कम है, मतलब ऐसे ऐसे कुछ लोग बाकी हैं इस एरिया में जिनको पोलियो की वैक्सीन नहीं मिली है। तो ये जो वायरस है इस पानी के थ्रू उनकी बॉडी में पहुँच जाएगा, लेकिन अभी मैंने क्या कहा कि वायरस अभी तो वीक ही है ना, इवन दो ये अब और लोगों की बॉडी में पहुँच चुका है, वायरस इज स्टिल वीक, लेकिन क्योंकि उनकी बॉडी में पहुँच चुका है और भाई उनकी बॉडी में तो वैक्सीन भी नहीं है और उनकी बॉडी के अंदर ये जो वायरस है वो रेप्लिकेट करेगा और गलती से अगर इसमें कोई म्यूटेशन आ जाता है तो उनकी बॉडी के अंदर भी वो पोलियो कॉज कर सकता है। अब ये जो पोलियो है ये क्या कर रहा है, कम्युनिटी में फैल चुका है। तो ये कुछ बेसिक्स है जो आपको बताने ज़रूरी थे। अब चलते हैं न्यूज़ पे और कुछ कीवर्ड्स पे। अब जब हम इन कीवर्ड्स को डिस्कस करेंगे तो आपको इन चीज़ों का बहुत ही इजीली समझ में आ जाएगा, वरना मैं पहले I P V P D V, C V P D V बोलता तो बहुत डिफिकल्ट हो जाता। तो समझते हैं अब यहाँ पे हो क्या रहा है। डब्ल्यू एच ओ ने एक रिपोर्ट रिलीज करी है जिसमें उन्होंने वैक्सीन डिराइव पोलियो वायरस, ये जो मैंने आपको पूरा तरीका बताया ना जिससे वैक्सीन के कारण पोलियो हो रहा है उन बच्चों के थ्रू जो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड है या फिर वो एक्सक्रीटा के थ्रू कम्युनिटी में फैल जा रहा है, जो पहले वहाँ पे पोलियो नहीं था लेकिन वैक्सीन के थ्रू हो गया वो, इसको बोला जाता है वैक्सीन डिराइव पोलियो वायरस। ठीक है, तो उन्होंने बताया कि कोलकाता में जो मिला है उनको पोलियो वायरस, वो वैक्सीन डिराइव पोलियो वायरस है और वो टाइप वन है। एंड जेनेटिक सीक्वेंसिंग करी, मतलब जो वायरस का डीएनए है उसको पढ़ा जब उन्होंने, तब निकला कि वो एक immuno deficiency associated vaccine derive polio virus है। मतलब वो है तो वैक्सीन डिराइव पोलियो वायरस ही जो उनको मिला है कोलकाता में, लेकिन वो जो मैंने बताया एक इम्यूनो डेफिशिएंसी वाला बच्चा होगा जिसके अंदर वायरस मरा नहीं, उसने एक्सक्रीट करा और वो आसपास वाले इलाकों में फैल गया वही वायरस। तो ये जो मिला है ये इस कारण मिला है, इसलिए नहीं मिला क्योंकि वो जनरल पॉपुलेशन में, मतलब सपोज एक नदी है, उसमें पानी को चेक करा, वहाँ पे पोलियो वायरस मिल गया, तो इसके, इसका ओरिजिन क्या है, क्या वो इस, क्या ये पोलियो वायरस इस नदी में है तो क्या इसका मतलब है कि आसपास जितने भी लोग हैं उन सबको पोलियो है, या फिर एक इम्यूनो डेफिशिएंसी वाला बच्चा था जिसने एक्सक्रीट करा और वो पोलियो वायरस नदी में आ गया और वो हमें मिल गया, तो मतलब वो उसका कॉज क्या है? तो वो बोल रहे हैं ये कोई कम्युनिटी पोलियो वायरस नहीं है जिसको हम बोलते हैं C V P, C V D P V, मतलब community vaccine derive polio virus. ये ऐसा पोलियो वायरस नहीं है जो सबको हो रखा है, ये ऐसा पोलियो वायरस है जो एक इम्यूनो डेफिशिएंसी से सफ़र करता हुआ एक बच्चा होगा जिसके थ्रू ये यहाँ तक पहुँच चुका है। तो ये एक इम्यूनो डेफिशिएंसी वाला है, ये I V P, I V D P V है, ये C V D P V नहीं है। ये न्यूज़ है बेसिकली, ठीक है। और यही चीज़ें प्रीलिम्स में आपसे पूछी जाएगी जो मैंने आपको बहुत ही डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है। और तीन महीने के बाद, अ, ये केस, ये जो डब्ल्यू एच ओ है उन्होंने इसको देखा था। मेघालय में मैंने अभी आपको बताया था कि एक केस मिला था और डब्ल्यू एच ओ ने तुरंत एक्शन नहीं लिया, और कुछ लोग बोल रहे हैं ये अच्छी बात नहीं है क्योंकि डब्ल्यू एच ओ के अंदर ऐसा एक्शन क्यों नहीं लिया गया, लिया गया तुरंत, ये बहुत ही ट्रांसपेरेंसी की कमी के कारण पता नहीं लग पाया है। डब्ल्यू एच ओ की जो रजिस्ट्री है वो एक और, ये जो ऑथर है ना, एक और चीज़ बोल रहे हैं कि डब्ल्यू एच ओ है ना जो वो mainly, circulating V P D V cases पे ही काम करता है, ठीक है। वो I V, I V D P V जो है, जो केस यहाँ पे हमें मिला है, और जो ambiguous V D P V है, एम्बिगुअस V, V D P V क्या है, मतलब आपको पोलियो वायरस मिल तो गया लेकिन आपको पता ही नहीं है ये कहाँ से है, क्या ये किसी एक इम्यूनो डेफिशिएंसी वाले बच्चे से है या फिर इस पूरे इलाके में फैला हुआ है, हमें आइडिया ही नहीं है। जब आइडिया नहीं होता तो उसको हम एम्बिगुअस कर देते हैं क्योंकि उसका ओरिजिन नहीं पता हमको। तो डब्ल्यू एच ओ जो है ना वो सिर्फ सी वी डी पी वी को ही ज़्यादा फोकस करता है, I V D P V या फिर A V D P V वो काम करता ही नहीं है। तो इतना सारा डेटा डब्ल्यू एच ओ कलेक्ट करता ही नहीं है, जो ऑथर बोल रहे हैं गलत बात है, ठीक है। और देखो ओरल पोलियो वैक्सीन से ये चीज़ें हो रही है जो मैं आपको बता चुका हूँ कि ओरल पोलियो वैक्सीन को जब यूज़ करा जाता है तो जो वैक्सीन उससे एसोसिएटेड है वो वैक्सीन एसोसिएटेड पैरालिटिक पोलियोमाइलाइटिस कर सकता है। बेसिकली वही चीज़ है जो मैंने आपको बोली कि जब एक इम्यूनो डेफिशिएंसी वाला बच्चा है उसके अंदर जो पोलियो वायरस है वो मरा नहीं, और ये पोलियो वायरस आया कहाँ से, वैक्सीन के थ्रू, जो कि काफ़ी वीक था, वो उसके अंदर रेप्लिकेट करता गया, करता गया, करता गया, गलती से वो म्यूटेट होके वापस रिवर्ट हो जाता है अपने न्यूरो वायरुलेंट फॉर्म में, मतलब अब उसका जो ओरिजिनल वायरुलेंट फॉर्म था उसमें वो रिवर्ट हो जाता है। तो वो उसी बच्चे को क्या करता है, पैरालिसिस कॉज कर देता है। इसी को वैक्सीन एसोसिएटेड पैरालिटिक पोलियोमाइलाइटिस बोलते हैं, क्योंकि इस बच्चे के पास जो पैरालिसिस हुआ है वो वाइल्ड पोलियो वायरस से नहीं हुआ है, ये उस पोलियो वायरस से हुआ है जो कि वैक्सीन से इस बच्चे को मिला था, इसलिए ये नाम यहाँ पे यूज़ करा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, प्रीलिम्स वगैरह में पूछा जा सकता है आपसे, बट ये सब पढ़ने के बाद अब आपको बहुत ज़्यादा क्लियर हो चुका है, ठीक है। Then this happens in rare cases obviously, जहाँ पे जो वीकेंड वायरस है वो रीगेन कर लेता है अपनी स्टेबिलिटी को, अपनी एबिलिटी को, अ, उन इंडिविजुअल्स में जो कि पूरे इम्यूनाइज नहीं है या फिर इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड है। जो I V D P V वाले केसेस होते हैं, वायरस कैसे पहुंचता है नदियों में, जब वो ऐसे इंडिविजुअल्स, ऐसे इंडिविजुअल्स जो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड हैं वो एक्सक्रीट करते हैं इनको और फिर वो बेसिकली पहुंच जाता है ओपन सोर्सेज के अंदर। तो यहाँ पे कुछ डिफरेंसेस भी मेंशन है, ये मैंने अलग से यहाँ पे इंक्लूड करे हैं कि आपको शायद थोड़ी सी हेल्प हो जाए। तो I V D P V, A V D P V और C V D P V का हम बेसिकली मतलब समझ चुके हैं। तो ये एक्सक्रीट करता है एक इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज इंडिविजुअल, हम समझ चुके हैं इसको। जो एम्बिगुअस है उसका हमें ओरिजिन नहीं पता, मतलब वो हमें मिल तो गया नदी के अंदर लेकिन हमें पता नहीं आया कहाँ से है, इसलिए उसको हमने ए बोल दिया। जो सर्कुलेटिंग या फिर community vaccine derive polio virus है, ये वो है जो कि पॉपुलेशन के अंदर घूम रहा है, मतलब अगर आपको नदी में मिला है तो इसका मतलब ये है कि वो पूरे आसपास जितने इलाके में लोग हैं सबको पोलियो उनके बॉडी के अंदर है, तो इसका मतलब है कि वो सर्कुलेटिंग है। इसका क्या मतलब है, हमें नदी में मिला है, इसका, इससे हम ये डिराइव करते हैं कि ये किसी ना किसी इम्यूनो डेफिशिएंसी वाले बच्चे के थ्रू आ गया। जस्ट बिकॉज ये नदी में मिला है इसका मतलब ये नहीं है कि पूरे आसपास वाले इलाके में फैला हुआ है। तो इस पर रिसर्च होती है, उससे पता चलता है कि इसका क्या नाम दिया जाए इसको, ठीक है। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स है, वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। अ, जो ओ पी वी है वो लाइव होता है बट अटेन्यूएटेड होता है। ये सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ, वही यहाँ पे डिटेल में लिखिए, ठीक है। तो ये आपको बेसिक और स्टैटिक थोड़ा सा समझना होता है, उसी पे क्वेश्चंस बनते हैं प्रीलिम्स में। अगेन जो बायोमेडिकल साइंस है और जो बायोटेक्नोलॉजी है उस पर क्वेश्चंस आ रहे हैं बहुत ज़्यादा प्रीलिम्स में, तो आपको रेडी रहना है। चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ, glacial lake rise as the glaciers retreat. तो ये जो ऑथर है इन्होंने एक प्रोसेस बताया, उसके बाद बताया कि हो क्या रहा है। तो वो जो प्रोसेस यहाँ पे लिखा है मैं आपको बता देता हूँ। एक्चुअली सपोज एक कुछ पहाड़ है, ठीक है, ये कुछ पहाड़ वाला रीजन है, ठीक है। अब यहाँ पे हुई बर्फबारी, उसके कारण यहाँ पे जो है ना इतनी बर्फबारी हुई कि पूरे पहाड़ों के बीच में ऐसे बहुत ज़्यादा बर्फ जम गई और बहुत ही ज़्यादा टाइट बर्फ ये जम जाती है और बहुत सालों से, हज़ारों लाखों सालों से जमी हुई है, ठीक है। तो ये जो मोटे बर्फ के ये खुद अपने आप पहाड़ ही बन जाते हैं। तो जो नीचे मिट्टी के पहाड़ थे ना, इनके बीच में और इनके ऊपर, इनके साइड में कुछ बर्फ के पहाड़ बन जाते हैं, क्योंकि इतने लाखों सालों से यहाँ पे बर्फबारी हो रही है। इनको हम कह देते हैं ग्लेशियर्स। यह है ग्लेशियर, सिंपल। अब क्योंकि जो बर्फ है देखो कभी-कभी तो पिघलती भी है, तो जो जब समर आती है इन इलाकों में तो ये जो बर्फ के पहाड़ है ना, ये थोड़े से पिघलते हैं और इसके कारण ये आगे चलने लग जाते हैं। वैसे जो मिट्टी के पहाड़ है वो तो एक जगह है, लेकिन ये बर्फ के पहाड़ जो ग्लेशियर्स हैं ये थोड़ा-थोड़ा आगे चलने लग जाते हैं, क्योंकि स-, अ, गर्मी में थोड़ा सा पिघलते हैं। इवन दो इनकी साइज़ बहुत बड़ी होती है, बट क्योंकि जब भी कोई बर्फ़ पिघलती है, आपको पता है अगर आपने कोई बर्फ़ ज़मीन पे रखी है तो कुछ टाइम बाद जो बर्फ़ का नीचे वाला पोर्शन है पिघल जाता है, और आप बर्फ़ को किक करोगे, उसको थोड़ा सा पुश करोगे तो वो ज़मीन पे ऐसे you know बहुत ही ईजिली ग्लाइड करेगी। तो वैसे ही जो ग्लेशियर्स है ना बड़े-बड़े, वो ग्लाइड करने लग जाते हैं, वो धीरे-धीरे चलने लग जाते हैं। अब देखो ग्लेशियर्स के आसपास बहुत सारा मिट्टी है, ठीक है, ग्लेशियर्स के सामने भी बहुत सारी मिट्टी है। तो ग्लेशियर जब आगे चलते हैं ना, इस सारी मिट्टी को अपने साथ लेके आगे चलते हैं। तो कुछ टाइम बाद क्या होगा, ये जो ग्लेशियर्स हैं ये धीरे-धीरे थोड़ा चलते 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 इतने बड़े हो जाएंगे, मतलब यहाँ तक आ जाएंगे। ठीक है, ऐसे यहाँ तक ग्लेशियर्स पहुँच गए और इनके आसपास और सामने वाली जो मिट्टी है वो ऐसे इकट्ठी हो जाएगी पूरी, क्योंकि उसको साथ में लेके आगे चल रहे थे। ठीक है, पूरी जो मिट्टी है आगे ऐसे इकट्ठी हो गई। तो ये जो एकदम एंड पे ग्लेशियर के, ग्लेशियर के टर्मिनस पे ये जो मिट्टी इकट्ठी हो गई, इसको हम बोलते थे मोरेन। यहाँ पे ये टर्म लिखा होगा, मैं आपको दिखाता हूँ। अम, ये जो टर्मिनस पे जो मिट्टी इकट्ठी हो जाती है इसको हम बेसिकली बोल देते, बोल देते हैं, अ, मोरेन, ठीक है, जो यहाँ पे मेंशन भी है। तो ऐसे ग्लेशियर बेसिकली काम करता है। अब हो क्या रहा है, देखो समर आती है जब, तो डेफिनेटली ग्लेशियर थोड़ा सा पिघलता है, उसके कारण जो फ्रिक्शन है कम हो जाता है, ग्लेशियर आगे आगे बढ़ते बढ़ते ऐसा हो जाता है। फिर विंटर आती है तो ग्लेशियर वापस बन जाता है, फिर समर आती है तो ग्लेशियर थोड़ा और आगे चलता है, विंटर आती है ग्लेशियर वापस बन जाता है, ऐसे होता रहता है। लेकिन ग्लोबल वार्मिंग के कारण और क्लाइमेट चेंज के कारण क्या हो रहा है, हो ये रहा है कि हर साल जितनी बर्फ जमती थी हर साल उससे ज़्यादा बर्फ पिघल रही है। अब पहले क्या होता था, पहले सिस्टम ये था कि जितनी बर्फ जमी उतनी बर्फ पिघलती थी तो अगले साल वापस बन जाती थी। अब हो ये रहा है कि बर्फ पिघल तो गई इतनी, लेकिन जो वापस बर्फ है ना वो सिर्फ इतनी ही जम पाई। तो जो बचा वाला, बचा हुआ ये जो ब्लैक रीजन रहेगा ना, ये वाला, ये पिघल चुका है। मतलब नेट क्या हुआ है, लॉस हुआ है। सिंपल, जितनी पिघल चुकी थी बर्फ, जितना ग्लेशियर पिघला है हर समर में, उतना वो जम नहीं पा रहा हर विंटर में, क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग हुई है, जो नेट टेम्परेचर है अर्थ का वो बढ़ रहा है। तो ये जो पिघला हुआ ग्लेशियर ये कहाँ गया और ये कौन सा रीजन है? यूजुअली यही वाला रीजन होता है। ये जो एक्स्ट्रा ग्लेशियर बन चुका है ना चलते चलते, यही पिघल जाता है। तो ये जो पूरा ग्लेशियर ये पानी में कन्वर्ट हो जाता है, वाटर। और इस वाटर के अराउंड क्या है, ये नेचुरल बैरियर है, ठीक है। ये मिट्टी का जो एक बॉर्डर बना, बनी हुई है, ये नेचुरल बैरियर जैसे काम करता है। और ये जो वाटर जो है ये एक लेक में कन्वर्ट हो जाता है, जिसको हम बोलते हैं ग्लेशियर लेक। सिंपल, यही एक चीज़ ऑथर ने बताई है, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है, अगर हमें दिख रहा है कि बहुत जगह ग्लेशियल लेक्स की जो नंबर है, जो, जो उनकी संख्या है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, इसका क्या मतलब है, ये एक प्रूफ है कि ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, क्योंकि जो ग्लेशियर है वो तो ज़्यादा पिघल रहा है, जिसको हम बोलते हैं ग्लेशियल रिट्रीट। तो ग्लेशियर तो रिट्रीट हो रहा है और ग्लेशियल लेक्स की संख्या बढ़ रही है, ये डायरेक्ट एविडेंस है ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज का, ये बोला जा रहा है, ठीक है। तो बस यही पे यहाँ पे चीज़ें लिखी है और इसमें बस ये जो मेल्टिंग है आइस का वो एक बहुत बड़ा गड्ढा छोड़ देता है जिसमें पानी भर जाता है, इसी को हम नेचुरल डैम या फिर ग्लेशियल लेक बोल देते हैं, सिंपल, ठीक है। और ग्लेशियल लेक क्या है, एक हाइड्रोलॉजिकल बफर है और वो नेचुरल फ्लो ऑफ वाटर को रोकते हैं जो कि मेल्टिंग आइस है। मतलब ये जो ग्लेशियर मेल्ट कर रहा है ये डेफिनेटली आगे चले जाएगा, लेकिन क्योंकि ग्लेशियर इतना चल चुका है उसके कारण आप आसपास की मिट्टी उसके सराउंड में हो गई है, तो जब ग्लेशियर पिघलता है तो उसका पानी ना इस मिट्टी के अराउंड यहीं स्टोर हो जाता है। और इस आर्टिकल के अंदर कुछ लेक्स के एग्जाम्पल भी हैं, ठीक है। तो ये जो लेक्स के एग्जाम्पल है, यूजुअली देखा गया है कि प्रीलिम्स के अंदर जो ऐसे The Hindu में आर्टिकल्स आते हैं उसमें कोई स्पीशी मेंशन हो, कोई स्पेशल जोग्राफिकल लोकेशन मेंशन हो, ठीक है। मतलब मैंने कोई आर्टिकल लिख दिया The Hindu में और मैंने ऐसे ही कोई एग्जाम्पल भी दे दिया, तो उससे उठा के डायरेक्टली प्रीलिम्स में पूछे गए क्वेश्चन। तो ऐसा कुछ नहीं है कि ये लेक्स जो यहाँ पे नाम मेंशन है वो कुछ ज़्यादा स्पेशल है, बट क्योंकि इस न्यूज़ में मेंशन है, इस आर्टिकल में मेंशन है, तो थोड़े से हाईलाइट हो जाते हैं, चांसेस ज़्यादा बन जाते हैं कि प्रीलिम्स इस पर क्वेश्चन पूछे। यूजुअली जो क्वेश्चन आते हैं वो यही आते हैं कि इन लेक्स का जो रिवर सोर्स है वो क्या है, ये लेक्स किस स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। तो जो गुरु डोंगमर लेक है वो सिक्किम में है, ये आपको ध्यान रखना है। और ये माना जाता है कि ये वाटर बॉडीज़, ठीक है, ये जो लेक है इससे जो पानी है वो धीरे धीरे जो रिवर तीस्ता है उसमें पानी पहुंचाता है। ये सब आपको ध्यान रखना है कि, अ, गुरु डोंगमर लेक सिक्किम में है और वो रिवर तीस्ता को फीड करता है। फिर पांगोंग सो लेक है जो कि लद्दाख के अंदर है और इंडिया और चाइना के बीच में वो एग्जिस्ट करता है। फिर एक स्तिमित, स्मृति लेक है जो कि सिक्किम के अंदर है। तो ये तीन लेक्स यहाँ पे मेंशन है, आपको इनका स्टेट ओरिजिन ध्यान रखना है, सिंपल। और ग्लोबल वार्मिंग का एक कॉन्सिक्वेंस है क्या? रिट्रीट ऑफ ग्लेशियर, ये सारी चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। उसके अलावा सिक्किम की ग्लेशियर लेक का एक और एग्जाम्पल इन्होंने दिया है, साउथ लोनाक लेक। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है वैसे भी, क्योंकि, अ, जो साउथ लोनाक लेक है इसको तीन ग्लेशियर आके इसको बना रहे हैं। मतलब इस पर्टिकुलर रीजन में क्या है, ऐसे तीन ग्लेशियर होंगे, वन टू थ्री, ये सारे पिघल के एक ही लेक को फिल कर रहे हैं। तो साउथ लोनाक लोक लेक जो कि सिक्किम के अंदर है, इसका नाम और इसकी लोकेशन भी आपको ध्यान रखनी है। चलते हैं लास्ट न्यूज़ की तरफ। यहाँ पे बात की जा रही है कॉप सिक्सटीन की। तो ये news last to last lecture में भी हमने डिस्कस करी थी, जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि कॉप सिक्सटीन हो रही है किसकी, यूनाइटेड नेशंस सीबीडी की। सीबीडी क्या है? कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी। तो कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी है, बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करके चलना है, उसी की सिक्सटीन्थ मीटिंग हुई है इस साल, उसी को कॉप सिक्सटीन बोला गया है। ठीक है, इसमें वन नाइन्टी कंट्रीज है और ये अभी कोलंबिया में हुई है। ये डिटेल्स आपको ध्यान रखनी है प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए, क्योंकि बायोडाइवर्सिटी के कन्वेंशन के ऊपर मेंस में भी क्वेश्चन बन सकता है, प्रीलिम्स में तो बनेगा ही, तो कैसे भी डिटेल्स ये आपको लिखनी पड़ेगी मेंस में और प्रीलिम्स में आपसे पूछ ली जाएगी। दो हज़ार दो में ये कनाडा में हुआ था और ऑब्वियसली वो क्या था, वो कॉप फिफ्टींथ थी, सॉरी नॉट दो हज़ार दो, दो हज़ार बाईस, ये वो कॉप फिफ्टींथ थी। अब दो साल बाद हो रही है कॉप सिक्सटींथ सीबीडी की, कन्वेंशन, कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के। ये जो कन्वेंशन था जो दो हज़ार बाईस में हुआ था कॉप फिफ्टीन, इसमें कुछ चीज़ें डिस्कस हुई थी। जैसे कुछ टारगेट्स लिए गए थे कि थर्टी परसेंटेज हमें जो लैंड है और जो वाटर है उसको प्रोटेक्ट करना है दो हज़ार तीस तक। ये थर्टी परसेंटेज लैंड और वाटर में क्या प्रोटेक्ट करना है, बायोडाइवर्सिटी को, जो पेड़ हैं, पौधे हैं, स्पीशीज़ हैं, और जो भी पूरा फ्लोरा एंड फौना है, इन सबको प्रोटेक्ट करना है। और इसी को थर्टी बाय थर्टी अग्रीमेंट भी बोला गया है, इंपॉर्टेंट है ये। At the time less than seventeen percentage and ten percentage of marine areas were protected. और उस टाइम पर, मतलब दो साल पहले ही, सत्रह परसेंटेज और सिर्फ दस परसेंटेज, मतलब सत्रह परसेंटेज ज़मीन और सिर्फ दस परसेंटेज पानी वाले जो एरियाज हैं वो प्रोटेक्टेड हैं, बाकी सारे जो रीजन्स हैं वो अनप्रोटेक्टेड हैं। और इसी कॉप फिफ्टीन के अंदर और क्या हुआ था, एक कनमिंग मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल या फिर ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क, इसको भी साइन किया गया था। ये भी इंपॉर्टेंट है, ये हमने लास्ट क्लास में भी डिस्कस करा था। इसमें ट्वेंटी थ्री एक्शन टारगेट्स इन्होंने सेट करे हैं। इसमें डेफिनेटली यही चीज़ लिखी है कि बायोडाइवर्सिटी को कैसे प्रोटेक्ट करना है, जो टोटल नंबर ऑफ बायोडाइवर्सिटी का एलिमिनेशन हो रहा है उसको रोकना है, और जो स्पीशीज़ हैं जो एक्सटिंक्ट होते जा रही हैं उनके हैबिटाट को, उनके जो नेचुरल एरिया है उनको प्रोटेक्ट करके रखना है। ये सब बहुत सारे टारगेट्स इसमें मेंशन है, ठीक है। और इसमें और भी क्या चीज़ें हैं, जैसे एलियन स्पीशीज़ जो हैं उनको पचास परसेंटेज तक रिड्यूस करना है उनका इंटरेक्शन। एलियन स्पीशीज़ क्या होती है, ये बहुत ही सिंपल मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ। सपोज एक, एक ऐसा तरी, एक ऐसा रीजन है जहाँ पे एंट्स या जो चींटी है वो वहाँ पे नहीं है, ठीक है। इस रीजन में एक ऐसा रीजन है जहाँ पे चींटियाँ होती नहीं है। सपोज जो बोट्स हैं बोट्स नाव, इसमें बैठ के इंसान इस एरिया को विजिट करते हैं और इनकी बोट्स में ना कुछ एंट्स आ जाती हैं, ठीक है। अब ये जो रीजन है ना, इसकी जो, जो छोटी सी जो यहाँ पे इकोसिस्टम है उसके अंदर एंट्स का कोई रोल ही नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कभी एंट्स थी ही नहीं, लेकिन इंसानों की बोट्स के थ्रू यहाँ पे एंट्स आ गई। अब एंट्स तो आपको पता है बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग होती है, बहुत ही सिस्टमेटिकली काम करती है, तो आते ही जो यहाँ पे और छोटे-छोटे ऑर्गेनिजम्स हैं उनसे वो कम्पीट करने लग गई। और क्योंकि एंट्स इतनी एक्टिव हैं, ये देखा जाता है कि ये यहाँ पे जो छोटे-छोटे एनिमल्स थे उनको गायब ही कर दिया एंट्स ने, क्योंकि एंट्स ने क्या करा, इनके रिसोर्सेज को वो एंट्स खुद खाने लग गई। तो जो छोटे-छोटे यहाँ पे ऑर्गेनिजम्स थे वो अब कैसे रहेंगे जब एंट्स उनका खाना खा जा रही है, और एंट्स बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग है ही वैसे भी, तो एंट्स उनको आउट क्लास कर गई और जो लोकल बायोडाइवर्सिटी थी वो कम हो गई। तो यहाँ पे एंट क्या हुई, यहाँ पे एंट हुई एक एलियन स्पीशी, और ये एलियन इन्वेसिव स्पीशी है, मतलब यहाँ पे एंट्स का इन्वेजन हो गया एक तरह से। तो यही बोला जाता है कि ऐसी एलियन स्पीशीज़ का जो इंट्रोडक्शन हो रहा है, चाहे वो इंटेंशनली है या अनइंटेंशनली है, उसके कारण जो बायोडाइवर्सिटी खराब हो रही है उसको हम पचास परसेंटेज तक रिड्यूस करेंगे, ये एम है। इंडिया ने भी ये बोला है कि देखो हम कंप्लीटली रेडी हैं बायोडाइवर्सिटी टारगेट्स को मीट करने के लिए, बट हमें कुछ फंड्स की ज़रूरत है। ये कितने फंड्स की ज़रूरत है ये लास्ट लेक्चर में ही मैंने डिस्कस करा था, तो प्लीज़ उसको भी आप रेफर करो। अ, जो टारगेट 19 है, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है कि 23 टारगेट्स थे, जो टारगेट 19 है उसमें ये मेंशन है कि हर साल 200 बिलियन डॉलर दिए जाएँगे बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन के लिए, जिसमें से 30 बिलियन डॉलर इंटरनेशनली अवेलेबल होंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है। और अभी जो कॉप 16 का जो फाइनल रिजल्ट है वो नहीं आया, वो जैसे ही आएगा उस पर भी न्यूज़ में हम इंक्लूड कर लेंगे। ऑलराइट, सो आज का सेशन इतना ही था, मिलते हैं अगले सेशन में। Have a good day.